चल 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 चल। जय हिंद दोस्तों, मैं नवीन शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सब एकदम अच्छे हैं, एकदम बेहतरीन हैं। एक बार सारे प्यारे दोस्त बताएँगे आप सब कैसे हैं। उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे होंगे, बहुत बेहतरीन होंगे। और सारे प्यारे बच्चों को बहुत सारा स्वागत है परिणाम बैच में, जिसका परिणाम प्यारे बच्चे देखने लायक होगा, आप सब लोग देखेंगे। और ये सारा जो छात्र वर्ग है ये सारा देखेगा कि इस परिणाम बैच का परिणाम क्या होने वाला है और दिल्ली पुलिस में जो इसके सिलेक्शन होंगे वो भरपूर होंगे, भरपूर मतलब ज़बरदस्त होंगे। लेकिन क्या प्यारे बच्चे आप अपनी जो ये मेहनत करने वाले हैं इसको सच में आप सिलेक्शन तक पहुंचा देंगे, या आप शुरुआत में जिस उत्साह या जोश के साथ में तैयारी को शुरू करते हैं और वो जो उत्साह आपका कुछ दिन के बाद खत्म हो जाता है और वही उत्साह खत्म होना जो आपको सिलेक्शन से दूर कर देता है, क्या आप उस छात्र वर्ग में से एक हैं? तो सबसे पहले आपको ये चुनना होगा कि आपके अंदर वो उत्साह है भर्ती होने का, आपके अंदर वो उत्साह है वर्दी को प्राप्त करने का। अगर आपके अंदर उत्साह है तो आर डब्ल्यू ए प्यारे बच्चे आपसे ज़्यादा जोर लगाएगा, आर डब्ल्यू ए की टीम आपसे ज़्यादा मेहनत करेगी ताकि आपको सिलेक्शन तक पहुंचाए। पहली चीज़, तो जो भी बच्चे आरपीएफ और जो भी बच्चे दिल्ली पुलिस जो कि भर्ती प्यारे बच्चे अपकमिंग हैं और शायद ढाई से तीन महीने का एक गैप रह गया है, और कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो भर्ती आने पर तैयारी करेंगे। मैं आप लोगों को विश्वास दिलाता हूं जो अभी तैयारी में जुड़े हुए हैं, तो दोस्त जो तैयारी शुरू करेंगे ना, भर्ती आने पर आप उनसे तीन महीने आगे होंगे और वो तीन महीने आरडब्ल्यूए के साथ आप वो तैयारी करने वाले हैं कि आप तीन महीने में अपने आप को इस परिणाम बैच के द्वारा भर्ती के लिए फुलफिल पाओगे। क्या भैया सच में परिणाम बैच के अलावा हमको कोई पेड बैच या कुछ लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी? नहीं दोस्त, अगर आपके अंदर डेडिकेशन है, जो यहां इस बोर्ड पर आपको गाइड कर दिया और आपने उसको फॉलो करके उतनी ही मेहनत की जिसके लिए आपको गाइड किया जाएगा, तो मैं आपको विश्वास दिलाता हूं आपको कोई बैच लेने की जरूरत नहीं है, आपको इस परिणाम से परिणाम मिलेगा। तो हम इस प्रैक्टिस सेट में प्यारे बच्चे तीन बजे का जीएस का, देखो इसके बारे में मैं तुम्हें बता देता हूं, नए स्टूडेंट्स बहुत सारे शायद जुड़ेंगे या आज की मेरी इस क्लास को बहुत बच्चे बहुत बाद में भी देख रहे होंगे, शायद ये पेपर के टाइम पे धमाल मचाएगा। इसकी प्यारे बच्चे लगभग अगर मैं कैलकुलेट करूं, आज तक मैं 450 क्लासेस तीन बजे के प्रैक्टिस सेट में लगभग ले चुका हूं। हर बार हर परीक्षा के लिए कभी मैंने इसकी 80 क्लासेस, कभी इसकी 100 क्लासेस, कभी 60, कभी 40, कभी 16 क्लासेस, अभी एमटीएस में सिर्फ 16 क्लास कराई। और उन 16 क्लासेस का जादू शायद आप एमटीएस के हर एक छात्र से पूछ सकते हैं। 25 में से शायद मेरे हिसाब से सभी बच्चों का स्कोर 18 प्लस है, सिर्फ 16 क्लासेस से। और आपकी जो ये क्लासेस हैं इस परिणाम बैच में, वो क्लासेस मैं कराने जा रहा हूँ, लगभग 70 प्लस क्लासेस आपकी होंगी। प्रैक्टिस सेट हम करेंगे, थ्योरी से ये नहीं होगा, क्योंकि प्यारे बच्चे जब हम तैयारी करते हैं तो बहुत सारी थ्योरी और ऐसी थ्योरी मतलब जो अनावश्यक है, जिसको पढ़ने का आज के एसएससी के एग्जाम्स में कोई अर्थ नहीं है, बच्चे को पता नहीं होता और वो पढ़ रहा होता है, तो उसी के लिए प्रैक्टिस सेट फिल्टर किया होता है कि एसएससी के लिए क्या महत्वपूर्ण है। तो आप तैयारी तब कर पाएँगे जब आप ये जान पाओगे कि दिल्ली पुलिस आपसे पूछेगी क्या। भैया अभी तो यही नहीं पता पूछता क्या है, तो फिर तैयारी किस बात की करें। तो पहले हमको पैटर्न पहचानना होगा। देखो, अगर मैं बात करता हूं दिल्ली पुलिस 2017 की, बहुत आपको पास्ट में लेके चलते हैं, तो दिल्ली पुलिस 2017 तक जीएस आसान आती थी। एक ऐसी जीएस आती थी कि बच्चे को कोई परेशानी नहीं होती थी जीएस में। लेकिन 2020 में जब जीएस पूछी गई दिल्ली पुलिस के द्वारा, तो बच्चे धराशायी हो गए। धराशायी का मतलब है एकदम से बच्चों को लगा कि क्या जीएस ऐसी भी पूछी जा सकती है, क्योंकि तब एक्सपेरिमेंट किया एसएससी ने, और वो एक्सपेरिमेंट था स्टेटिक जीके का एक्सपेरिमेंट। करंट अफेयर्स 2017 में बहुत पूछा गया था। 2017 में तो तुम समझो 20 20 22 22 क्वेश्चन 50 में से पूछे गए। तो आज हम बात करने वाले हैं दिल्ली पुलिस और आरपीएफ दोनों के बारे में आपको गाइड करना चाहता हूं। तो सबसे पहले मैं आपको समझा दूं बच्चे, ताकि आप ये समझ पाओ कि कौन सा सब्जेक्ट आपके लिए महत्वपूर्ण है, और वो गाइड मैं आपको करता रहूंगा। Delhi police 2020 question ratio पर सब्जेक्ट्स, मतलब 2020 में जब दिल्ली पुलिस ने एग्जाम लिया, साथ में आरपीएफ की बात भी हम करेंगे, आरपीएफ में क्या रेशियो रहता है, तो ये आप स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं, कभी आपको पीडीएफ मिले तो आप मैच कर सकते हैं। ये डेटा मैंने बहुत देर में तैयार किया है, ठीक है, वन प्लस वन प्लस लिख लिख के ऐसे बड़े ध्यान से सारी पीडीएफ पढ़ी है। तो 27 नवंबर से 2020 में पेपर शुरू हुए थे। हिस्ट्री से पहली शिफ्ट में आठ क्वेश्चन पूछे गए, ज्योग्राफी से पांच क्वेश्चन, स्टेटिक्स से ग्यारह क्वेश्चन, पॉलिटी से छह क्वेश्चन, साइंस से सात क्वेश्चन, करंट अफेयर से आठ क्वेश्चन, इकोनॉमिक्स से पांच क्वेश्चन। कहने का मतलब है दोस्त, मैं आपको ये गाइड करना चाहता हूं, आप सब्जेक्ट का रेशियो देख सकते हैं। तो मैंने जो पाया पीडीएफ में, मैंने पाया है सबसे ज्यादा वेटेज पर जो आप अपनी तैयारी में रखेंगे, एक तो स्टेटिक जीके को, वेटेज वाले सब्जेक्ट स्टेटिक जीके, हम इसमें करंट अफेयर्स को बहुत वेटेज में रखेंगे, ठीक है, प्रायोरिटी पर जो सब्जेक्ट हमको रखने हैं। और तीसरा इसमें हम हिस्ट्री को आपका प्रायोरिटी पर रखेंगे। अच्छा भैया, हम आपकी बात मान लेते हैं, हम इनको प्रायोरिटी पर रख लेंगे, लेकिन क्या ये पैटर्न चेंज नहीं होगा? बिल्कुल हो सकता है। हो सकता है कि ये जो स्टेटिक के क्वेश्चन हैं आपको इसकी जगह इकोनॉमिक्स देखने को मिले, लेकिन हम इकोनॉमिक्स को कमजोर नहीं छोड़ेंगे। मैं कह रहा हूं कि आपको इनको प्रायोरिटी पर रखना है, मैं ये बिल्कुल नहीं कह रहा हूं कि आपको साइंस को कम पढ़ना है। हम बराबर मेहनत करेंगे दोस्त, हम सब करें और ये समझाएं, मुझ तक अपनी बात पहुंचाएं कि मेरी बात आप समझ पा रहे हैं क्या, मैं आपको समझाने का प्रयास कर रहा हूं। आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं ताकि आप लोगों को ये पता रहे कि क्या रेशियो है।
हिस्ट्री आप देख सकते हैं, मैं एक एवरेज बना सकता हूँ हिस्ट्री का, आठ से दस क्वेश्चन का एवरेज है हर शिफ्ट में। ज्योग्राफी का प्यारे बच्चे पाँच से छह क्वेश्चन का एवरेज है हर पूरे एग्ज़ाम की बात हम कर रहे हैं। स्टेटिक की अगर हम बात करते हैं बच्चे, एक एवरेज हम इसका रखेंगे पंद्रह क्वेश्चन के आसपास का, ठीक है, एक तिहाई पचास क्वेश्चन में से, बहुत बड़ी बात होती है। पॉलिटी का एवरेज वही रहा है आपका पाँच से छह क्वेश्चन का, अगर बनाए एक एवरेज तो। साइंस का एवरेज हम बनाए तो बच्चे लगभग मैं इसको पाँच क्वेश्चन पर रखूँगा। अब साइंस में भैया कौन सी साइंस पढ़ें? हम लोग तैयारी करेंगे, फिजिक्स आएगा, केमिस्ट्री आएगा, बायोलॉजी। मैं आपको गाइड कर देता हूँ, एसएससी 2023 की बात मैं आपको अभी बताऊँगा कि आपको अपडेट जीएस में कैसे रहना है, क्योंकि बच्चे हम पेपर तक पढ़ेंगे। बस आज आप मेरी 10 से 15 मिनट का ये जो इंस्ट्रक्शन है ये सुन लेना, ये शायद आपको वर्दी पहना देंगे। पाँच क्वेश्चन का साइंस का। साइंस में भैया किसको प्रायोरिटी पर रखें? बायोलॉजी को रखना हमेशा बच्चे, ये कहना कि भैया आपने कहा था आप जिम्मेदार हैं, हाँ जी मैं जिम्मेदार हूँ। बायोलॉजी को प्रायोरिटी पर रखना, ठीक है। बायोलॉजी के बाद दूसरी प्रायोरिटी आप फिजिक्स को रखना, ना के बराबर क्वेश्चन फिजिक्स से, और केमिस्ट्री ना के बराबर क्वेश्चन। केमिस्ट्री तो आप सिर्फ ऐसी पढ़ना कि सात से आठ क्लासेस में आप बेसिक केमिस्ट्री पढ़ लो सिर्फ। करंट अफेयर्स का बच्चे मैं रखूँगा इसमें एक सात से आठ क्वेश्चन तक का, ठीक है। और इकोनॉमिक्स का आपका हम रखेंगे चार से छह क्वेश्चन का। ये एक ऑन एंड एवरेज है, कोई क्वेश्चन कम या ज्यादा हो सकता है। और शिफ्ट वाइज आप आगे भी देख सकते हैं, ठीक है। ये आपका तीन दिसंबर को हुआ, तीन दिसंबर के बाद सीधे दिल्ली पुलिस का पेपर सात दिसंबर को हुआ था। स्टेटिक अठारह, सत्रह, इक्कीस, तेरह, करंट अफेयर सात, छः, पाँच, सात, हिस्ट्री आठ, दस, सात, आठ, ज्योग्राफी चार, तीन, पाँच, सात, छः। आठ दिसंबर, नौ दिसंबर की शिफ्ट है। सब्जेक्ट वाइज यहाँ पर मैंने आपको दिखा दिया है। इसके बाद में दोस्त आपका शिफ्ट वाइज 10 दिसंबर और 11 दिसंबर का है, जो 2020 में क्वेश्चन पूछे गए, ठीक है। और ये मेहनत सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के लिए की गई है, ताकि आपका ये माइंडसेट बन पाए कि मुझे कहाँ ज़्यादा फोकस करना है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे अनयूजुअल चीज़ों को पढ़ रहे होते हैं। ऐसी बहुत सारी किताबें मार्केट में हैं जिनको बच्चा पढ़ के और बाद में एग्जाम हॉल से निकल के बोलता है कि क्वेश्चन नहीं कर पाया। तो बच्चे आपको उस कंटेंट पे फोकस करने की ज़रूरत है। आप चाहे जहां कहीं से पढ़ें, बुक्स की बात रहेगी, ऐसा नहीं है कि आर डब्ल्यू पर आप पढ़ेंगे तो पहली बात तो आपको ज़रूरत नहीं होगी किसी किताब की, है ना। और अगर ज़रूरत होगी तो अच्छी किताबों के बारे में मैं आपको जो मार्केट में, ऐसा नहीं हमारी और भी किसी की किताब है, मैं आपको गाइड करता रहूँगा, जो आपका समय भी बचाएंगी और आपको मंजिल तक पहुंचाएंगी।
चौदह दिसंबर, पंद्रह दिसंबर, ठीक है, और ये सोलह दिसंबर को लास्ट पेपर हुआ था। तो दिल्ली पुलिस का समझ में आया, एक बार थम्स अप करें। अब प्यारे बच्चे, मैं अगर बात करता हूँ रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स की, आरपीएफ की बात मैं आपसे करता हूँ कि आरपीएफ में भी कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अच्छी बात है कि 50 क्वेश्चन भी आरपीएफ में ही पूछे जाएँगे, दिल्ली पुलिस में भी 50 क्वेश्चन, आरपीएफ में भी 50 क्वेश्चन। तो आरपीएफ की सबसे बड़ी बात है, जब भी आरपीएफ का पेपर हुआ है तो बच्चे इसका सब्जेक्ट का रेशियो नहीं बदलता है। सब्जेक्ट का रेशियो नहीं बदलता तो क्या मतलब? अब बात आती है, जैसे मैं आपको बता देता हूं इसमें आरपीएफ में लास्ट ईयर किस तरह, लास्ट ईयर से मतलब लास्ट एग्जाम में किस तरह से 18 वाली भर्ती में, तो साइंस के 8 क्वेश्चन पूछे गए थे, ज्योग्राफी से भी प्यारे बच्चे 8 ही क्वेश्चन पूछे गए लगभग हर शिफ्ट में, किसी में 7 तो किसी में 9, एक एवरेज बता रहा हूं मैं आपको। हिस्ट्री से 7 क्वेश्चन पूछे गए, 7 questions asked from history. Statics से बच्चे इसमें क्वेश्चन पूछे गए थे आपका 9 क्वेश्चन, ठीक है, एक डेटा मैंने बनाया है। इकोनॉमिक्स से प्यारे बच्चे जो क्वेश्चन पूछे गए आपका, इकोनॉमिक्स से क्वेश्चन पूछे गए, सॉरी मैं एक बार आठ आठ सोलह सात तेईस नौ बत्तीस बत्तीस दस बयालीस, आठ क्वेश्चन इकोनॉमिक्स से 8 क्वेश्चन पूछे गए और आपका पॉलिटी से 10 क्वेश्चन पूछे गए। यानी अगर आप देखोगे हर एक, हर एक प्यारे बच्चे सब्जेक्ट को तो आरपीएफ में कहेंगे पॉलिटी का दबदबा रहा है, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, या हम कहें सारे सब्जेक्ट, ये किसी एक शिफ्ट का नहीं है, ये एक प्यारे बच्चे मैंने बैलेंस करके निकाला है कि क्या औसत रहा है। तो बात समझ में आई कि हमको किसी एक सब्जेक्ट को कम या किसी एक सब्जेक्ट को आरपीएफ के लिए तो समझना है नहीं कि इसकी ज्यादा तैयारी करनी है इसकी कम। आरपीएफ के लिए बराबर वेटेज रखें। दिल्ली पुलिस का मैं आपको समझा चुका किस सब्जेक्ट का वेटेज रखें। अब आती है भैया, पहली बात आती है नोट्स कैसे बनाएं, बच्चों के दिमाग की बात। नोट्स पीडीएफ कैसे बनाएं। देखो नोट्स और पीडीएफ के लिए बच्चे मैं आपको दो चीजें सजेस्ट करता हूं। नोट्स हमेशा क्लास से सेल्फ नोट्स बनाएं और शॉर्ट नोट्स बनाएं जो आप समझ पाएं। बहुत ज्यादा सजाने की आवश्यकता नहीं है कि आप सजा रहे हैं, क्योंकि सजाया हुआ शायद काम नहीं आएगा। जो आपके यहां पर स्थिर हो जाएगा, इस दिमाग से जो आप सीख जाएंगे, जो यहां से आप रिवीजन कर लेंगे, वो सबसे बेहतरीन है। तो पीडीएफ आपको मिलेगी नो डाउट। नोट्स आप अपने बनाएं। मैं कहता हूं अगर मेरी बात फॉलो करें तो अपने शॉर्ट नोट्स बनाना, जो आप बहुत अच्छी तरह से जानते हैं कि ये मैं गलत नहीं कर सकता, उसको नोट्स में ना लिखें। जो आपके लिए नया है वो नोट्स में ऐड करते रहें।
तीसरी चीज कि भैया ये जो प्रैक्टिस सेट है ये दिल्ली पुलिस के लिए और आरपीएफ के लिए है, क्या हम किसी और एग्जाम के लिए, मान के चलो हम सीजीएल की तैयारी कर रहे हैं या एसएससी के किसी भी एग्जाम की तैयारी आप कर रहे हैं या कोई भी स्टेट का एग्जाम है जो वन डे एग्जाम है उसकी तैयारी हम कर रहे हैं, तो भैया क्या इस प्रैक्टिस सेट से हम जुड़ सकते हैं? भाई जुड़ के देखो, ये सब के लिए कहीं ऐसा नहीं होता कि दिल्ली पुलिस एक विशेष जीएस पूछेगी तो सीएचएसएल एक विशेष जीएस पूछेगा। ये इतने कंफ्यूजन क्लियर हुए। चौथी चीज, बच्चे कहेंगे भैया जीएस कैसे याद रखें, जीएस कैसे याद रखें। ये बच्चों को ऐसे लगता है, देखो मैं एक बात कहता हूं आपसे हमेशा, याद रखने के लिए आप कभी जाना किसी कैप्सूल या किसी मेडिसिन के लिए मेडिकल स्टोर पर, आप बोलना भैया जीएस को याद करने की एक दवाई दे दो, हो सकता है आपको वो रिवाइटल वगैरह पकड़ा दे। दुनिया में इस तरह के बहुत सारे एड्स हैं जो कहे दिमाग तेज कर दे, दरअसल में ऐसा कुछ होता नहीं। सिर्फ और सिर्फ एक तरीका है बच्चे, वो है आपकी एक सही अप्रोच कंटेंट पर, यानी कि हमको कंटेंट सही मिलना चाहिए और हमारा रिवीजन कितना है, रिवीजन हमारा कितना बेहतर है। जैसे मैं कहता हूं बच्चों से हमेशा, आप अपने उस दोस्त को बहुत दूर से पहचान सकते हैं जाते हुए भी जो आपको रोज मिलता है, आप दूर से पहचान लोगे कि वो मेरा दोस्त है। लेकिन एक ऐसा आदमी जो आपको कई सालों से नहीं मिला, आपको उसको दूर से नहीं पहचान सकते क्योंकि आप उसको देखते नहीं हैं। हम उसको सबसे ज़्यादा जल्दी से पहचान पाते हैं, हमारे दिमाग में सबसे ज़्यादा इमेज उसकी बन पाती है जो हमारे सामने ज़्यादा होता है। जैसे हम अपनी सिस्टर, भाई, मम्मी, पापा किसी को भी पहचान सकते हैं दूर से भी। यही जीएस का फंडा है। मतलब देखोगे कितना, जितना ज़्यादा रिवीजन करोगे। और बोलते हैं किसी चीज़ का आपने अगर दो से तीन बार रिवीजन किया है तो वो चीज़ स्थायी हो जाती है, इस मेमोरी में हमेशा के लिए हो जाती है। मल्टीपल कहते हैं कि माइंड की मेमोरी मल्टीपल में काम करती है। पांचवी चीज़ आती है जो मैं बच्चों को हमेशा स्पेशल बताता हूँ, स्कैन टेक्निक। मैं हमेशा अपने दोस्तों को सिखाने की कोशिश करता हूँ कि ये जीएस को याद करने का एक शानदार तरीका एड ऑन या बोनस आपके लिए हो सकता है। कैसे भैया, ये स्कैन टेक्निक क्या है? मैं बच्चों से ये कहता हूं कि मैं आपको बच्चे कुछ नोट्स प्रोवाइड करूंगा। मैं, मेरा काम है आपको कंटेंट देने का, मैंने आपको कंटेंट दे दिया एक बहुत अच्छा, और पेपर वहीं से आएगा, नो डाउट। कुछ चीजें अलग हो सकती हैं, पचास में से हो सकता है कोई आठ सात दस क्वेश्चन अलग हो सकते हैं, लेकिन क्या भैया आप ये श्योरिटी दे सकते हैं कि पचास में से चालीस क्वेश्चन आप दिलवाएंगे हमको? हाँ, मैं श्योरिटी देता हूँ। आप मेरे हाथ से कलम छीन लेना अगर ये क्वेश्चन मैं तुमको ना दिला पाऊँ।
दूसरी चीज़ स्कैन टेक्निक क्या है? एक पेज पे नोट्स आपने बनाए, नोट्स आप लिख रहे हैं और नोट्स लिखने के बाद में बहुत अच्छे से एक बार पढ़ें, रीड आउट करें, आँखें बंद करें और ये बोलने का प्रयास करें। जो भी आपने एक क्वेश्चन को पढ़ा, उसका कुछ डेटा हमने पढ़ा, आँखें बंद करें और उस डेटा को बोलने का प्रयास करें। जैसे मैं बोल दूँ आपसे कि सितार बजाने वाले निखिल बनर्जी हैं, बंदे हसन हैं, रविशंकर हैं, तो ये क्या काम करेगा? ये चीज स्थायी हो जाएगी। आँख बंद करके अगर तुमने बोल दिया तो स्थायी है, भूल के दिखा देना और इसको इस्तेमाल करना, जो बोलें जो लिखें उसको आँख बंद करके जिस दिन तुमने पूरा पेज बोल दिया ना, वो हमेशा के लिए लर्न हो गया। और मुझे बताना कि भैया हमने याद किया था और याद करने के बाद काम नहीं आया, ऐसा हो नहीं सकता। मेरी बातें समझ में आई? तो बहुत देर बातें हो गई और एक लास्ट टॉपिक पे बात कर लेते हैं। एसएससी का जीएस को लेकर के क्या मूड है, एसएससी का मूड जीएस को लेकर कैसा है, गरम है कि नरम है? जैसे इतिहास में आप पढ़ते हैं नरम दल और गरम दल, तो आप लोग क्या समझते होंगे एसएससी का मूड कैसा है? एसएससी के मूड की मैं बात करता हूँ, जब से एसएससी ने जीएस को टफ बनाया 2019 से बात करेंगे, 2019, 2020, 2021, 2022। समझना आप तुम मेरी, एसएससी का मूड गरम, एसएससी का मूड गरम, एसएससी का मूड एक्सट्रीमली हॉट, मतलब इसको बोलते हैं टू मच गरम। टू मच गरम का मतलब समझ रहे हो कि सबसे टफ जीएस एसएससी ने अपने किसी फॉर्मेट में पूछी। मैं सभी की बात कर रहा हूँ, एमटीएस क्योंकि दिल्ली पुलिस तो हर साल होता नहीं, सीएचएसएल, ठीक है, सीपीओ और सीजीएल। अब इस दौरान एसएससी के जिसने भी बच्चे ने पेपर दिए वो खफा है एसएससी से। 2022 में भैया तो और ज्यादा हॉट हो गया होगा। नहीं, एक चीज की लिमिटेशन होती है, हमेशा कोई चीज लगातार गर्म नहीं हो सकती, उसके ठंडे होने की प्रक्रिया भी आती है, क्योंकि क्रोध और गुस्सा लगातार बढ़ते हुए नहीं रह सकता। यहाँ एसएससी को पता चला कि इसका क्रोध अब बहुत ज्यादा हो चुका है, अब बच्चे क्रोधित होने लग गए हैं, हो सकता है कल एसएससी का पेपर ना दो। 2022 में एसएससी नरम हुई। नरम, नरम का मतलब सीएचएसएल बहुत ज्यादा नरम नहीं हुई, नरम बोल रहा हूँ मैं सिर्फ। लेकिन जैसे जैसे साल का एंड आया, मतलब 2022 के अगर मैं बात करूँ, जो इन्होंने आपका अक्टूबर से दिसंबर में एग्जाम कराए, जैसे सीजीएल 2022 कराया इन्होंने दिसंबर में, तो क्वेश्चन ऐसे हो गए कि बच्चे पढ़ें तो क्वेश्चन कर पाए।
ठीक है? और 2023 में भैया क्या मुंड चल रहा है इसका ये भी तो बताओ। देखो 2023 में एसएससी ने क्या क्या कराया आपका? जैसे एसएससी जीडी कराया सीएचएसएल करा चुके हैं ये लोग, और एमटीएस अभी गोइंग ऑन है। एमटीएस आधा हो चुका है, लेकिन रुझान आ चुके हैं, ओपिनियन पोल आ चुका है कि क्या पूछ सकता है। तो मैं कहूँगा कि 2023 में एसएससी बहुत नरम है, यानी आपके पास सिलेक्शन लेने के चांसेस ज़्यादा हैं। बहुत नरम है। बहुत नरम का मतलब एमटीएस आप देखोगे तो एसएससी वो क्वेश्चन पूछ रहा है जो वो 2014-15 में पूछता था, वो लेवल है। सीएचएसएल में भी वही रहा, एसएससी जीडी में भी वही रहा। तीनों में टफ बोलूँ तो जीडी ही रहा, क्योंकि अब आगे बढ़ रहा है फेस। तो क्या है कि भैया क्वेश्चन थोड़े निबल पूछे जा रहे हैं। अच्छा भैया 2023 में ये भी बताएँ कौन से सब्जेक्ट को ये प्रायोरिटी पर रख रहे हैं। जैसे बच्चे अभी एमटीएस हुआ तो मैं प्रायोरिटी बोलूँगा अगर एसएससी को दें तो स्टेटिक, मतलब 25 में से एमटीएस एसएससी में स्टेटिक के 8 से 10 क्वेश्चन पूछे गए हैं, हिस्ट्री के 4 से 5 क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। बाकी सब्जेक्ट का रेशियो बराबर रहा है लगभग, हम कहेंगे सबसे ज्यादा रेशियो स्टेटिक को गया। चीजें समझ में आई, क्या पढ़ना होगा, कैसे पढ़ना होगा, इसके बारे में कभी अब हम आगे पूरा प्रैक्टिस सेट करेंगे। मैं हालाँकि आपको गाइड करता रहूँगा, लेकिन बच्चे मेरा थोड़ा स्वभाव ऐसा है, मैं ये मानता हूँ कि आप अगर स्टूडेंट हैं तो एक स्टूडेंट बनके अपने इस कलम और कागज पे भरोसा रखें, रिवीजन पे भरोसा रखें, अनावश्यक बात कोई क्लास में नहीं करेगा। सिलेक्शन चाहते हो तो। और मैं उन बच्चों की तरफ ज़्यादा अग्रसर हूँ जो बहुत मेहनती हैं, तो किसी की इधर उधर की बात का शायद मैं जवाब नहीं दे पाऊंगा। ये उम्मीद करूंगा तुमसे आप भी क्लास की एक जो मर्यादा है, डिग्निटी है, उसको बनाएंगे और एक सिंसियर छात्र अपने सपनों के साथ में, पेपर से मैंने पहले कहा है हमेशा अभी कि आप तैयारी कर रहे हैं और आप पेपर से पहले ही बोलें अभी पेपर वाकिफ नहीं है, वाकिफ नहीं है हमारी उड़ान से, वो और लोग होंगे जो हार जाते होंगे आसमान से। तो उस लेवल की हमारी तैयारी होने वाली है। तो शुरू करते हैं सारी बातों को छोड़ते हुए और ये विश्वास करते हुए कि तुम एक महारथी हो, तुम एक बहुत अच्छे एक सिंसियर छात्र हो जिसके पास उम्मीदें हैं, घर की स्थिति को जो लोग अपनी बदलना चाहते हैं, ठीक है, जो अपनी इकोनॉमिक कंडीशंस को बदलना चाहते हैं, या वो छात्र जो ये चाहते हैं कि मैं अपने जीवन को अच्छा करूं, हो सकता है उनकी इकोनॉमिक कंडीशंस सभी छात्रों की बेकार नहीं होती, लेकिन आरडब्ल्यूए के पास एक ऐसा वर्ग है, एक ऐसा छात्र वर्ग है जो बच्चे इकोनॉमिक कंडीशंस के लिए लड़ रहे होते हैं, इसीलिए आरडब्ल्यूए उनके सपने को सच करने के लिए हमेशा से रहा है। इसीलिए आरडब्ल्यूए के सस्ते कोर्सेज रहे हैं, इसलिए आरडब्ल्यूए फ्री कोर्सेज चलाता है। तो बच्चे इसी के द्वारा जीएस को कंप्लीट करने के लिए, लेकिन सिर्फ और सिर्फ एक प्रॉमिस लिख दो, ये लिख दो कमेंट सेक्शन में, भैया प्रॉमिस करते हैं जो करा दोगे ना नेक्स्ट क्लास में वो तैयार मिलेगा।
नेक्स्ट क्लास में वो तैयार मिलेगा, यानी क्लास वन में तुमको समझा दूँ। और रोज आपका बच्चे 1.30 आवर, डेढ़ घंटा रोज आप लोगों का चाहता हूँ, और जो एक क्लास में करा दूँ, अगली क्लास में आप बगैर रिवीजन करे या नहीं आओगे। हो सकता है आपको चीजें याद ना हो शुरुआती दौर में, थोड़ा कम याद हो, लेकिन जब आप एक बार पढ़ोगे, दो बार रिवाइज करोगे, चीजें स्थायी हो जाएँगी। प्रॉमिस सारे बच्चे कर रहे हैं, मैं सारे बच्चों के ये प्रॉमिस देख पा रहा हूँ, इसका मतलब आपके अंदर एक उत्साह है। तो प्यारे बच्चे शुरू करते हैं इस प्रैक्टिस सेट को। स्वागत है सबका फिर से बहुत सारे प्यार के साथ में, अपने इस परिवार में, अपने भाई बहनों के साथ में, उनके सपनों को प्यारे बच्चे सच करने के लिए कि हाँ तुम ये वर्दी पहनोगे, ये दिल्ली पुलिस और आरपीएफ की वर्दी आपके पास होगी, ये विश्वास तुमको दिलाते हुए शुरू करते हैं इस प्रैक्टिस सेट को, जिसमें बच्चे मैं रोज लेने वाला हूं आपके थर्टी क्वेश्चन, और थर्टी क्वेश्चन अगर मैंने बोला सत्तर प्लस क्लास, तो इसका मतलब इक्कीस सौ क्वेश्चन तो डायरेक्टली हुए, और मैं एक्सप्लेनेशन में हमेशा अपना छः क्वेश्चन का एवरेज रखता हूं, तो आप समझ सकते हैं बारह हजार छह सौ question, selected question, updated question अगर मैं आपको इस क्लास में कराने जा रहा हूं, तो इसका मतलब है तुम कोई भी एग्जाम फतेह कर सकते हो, बस वो उत्साह चाहिए बने रहने का। तो शुरू करेंगे भैया। आज का पहला क्वेश्चन है खुल जा सिमसिम के साथ में। पहला क्वेश्चन है, बहुत ध्यान से पढ़ना, शॉर्ट नोट्स बनाना और अब उत्तर देने शुरू कर दो। एकदम बेसिक से लेके चलेंगे, एकदम साधारण से लेके चलेंगे। इसी क्लास का लेवल ना जाने कब बढ़ जाएगा, आपको पता नहीं चलेगा। आप बहुत कठिन से कठिन क्वेश्चन, सारे प्रीवियस ईयर एसएससी ने कुछ भी पूछा है या किसी एग्जाम में क्या एक्सपेक्टेड क्वेश्चन हो सकता है, कौन अच्छा क्वेश्चन बन सकता है, वो सब इस क्लास में हम कर लेंगे। शुरुआत में धीरे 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 लेवल को हर एक बच्चे का ख्याल रखते हुए आप अच्छे छात्र हो सकते हैं। हो सकता है आपको आज के सारे क्वेश्चन मालूम हो, लेकिन ये नहीं सोचना है कि हर रोज हम ये सारे क्वेश्चन बना देंगे, क्योंकि हमको बच्चे उस छात्र का भी ध्यान रखना होता है जिसने सीखना शुरू किया है। तो बोलेंगे भैया कालबेलिया भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य का लोक नृत्य है? काल बुला लिया, काल किसने बुला लिया भैया? राजा के स्थान पर जाएगा तो अपना काल बुलाएगा, राजा से उसका स्थान मांग रहा है तो काल तो बुला ही लिया। <laughs> ठीक है। हिमाचल प्रदेश की अगर हम बात करते हैं, इसके बच्चे एक तो डांगी, क्या बोलोगे? डांगी और नाटी डांस, डांगी और नाटी डांस। तमिलनाडु की बात करेंगे, कभी भी पूछूँगा आपसे मैं कुम्मी और कावड़ी कहाँ के डांस है, आपका आंसर आना चाहिए कुम्मी और कावड़ी तमिलनाडु के डांस है। ठीक है। असम की अगर हम बात करते हैं तो बथुकम्मा और खेल गोपाल, क्या बोलोगे? सॉरी मैं तेलंगाना के बता रहा हूं आपको, क्या बोलेंगे? कली गोपाल और खेल गोपाल, कली गोपाल और खेल गोपाल।
सिर्फ़ ऐसे छोटा छोटा कंटेंट लेके चलेंगे, ठीक है? आसाम खेलने के लिए जाना है, ठीक है? गोपाल के साथ में, गली गोपाल, खेल गोपाल, ठीक है? कोई दिक्कत इस बात में? अब कालबेलिया की बात करते हैं और राजस्थान की बात करते हैं। देखो, कालबेलिया एक क्या है? लोक नृत्य है। तो भैया थोड़ा हमको समझाएँ लोक नृत्य क्या होता है, ये फोक डांस क्या होता है। देखो, आपके घर जब बच्चे का जन्म होता है उस समय गीत गाए जाते हैं या नहीं? हाँ जी गाए जाते हैं। भैया सगाई पे भी गीत गाए जाते हैं? हाँ जी। घर में औरतें बहुत डांस करती हैं? हाँ जी भैया। तो ये जो क्षेत्रीय है भारत में लोक नृत्यों की संख्या लगभग बच्चे 2800 प्लस है आज देश में। हर स्टेट में अलग है, ठीक है, स्टेट में भी कई कई हैं, ठीक है जी। ये लोक नृत्य है। लेकिन कभी भी पूछे भैया क्लासिकल डांस कौन से हैं, जो बहुत प्राचीन समय से हैं, जिनका शास्त्रों में वर्णन मिला है, जिनको हम शास्त्रीय नृत्य कहते हैं, जिनको हम क्लासिकल डांस कहते हैं, इनकी संख्या कितनी है? क्लासिकल डांस की संख्या कितनी है? तो हम कहेंगे भैया आठ है। कहीं जगह ये नौ है, उसका कंफ्यूजन भी मैं इन्हीं क्लासेस में दूर करूँगा, ठीक है। अच्छा, जो कालबेलिया है इसको याद रख लेना, 2010 में यूनेस्को की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत इंटेंजिबल हेरिटेज साइट में शामिल किया गया है। अमूर्त सांस्कृतिक विरासत इंटेंजिबल हेरिटेज साइट में शामिल किया गया। बहुत बार एसएससी ने पूछा है कालबेलिया को यूनेस्को की लिस्ट में कब शामिल किया गया? क्या आंसर आएगा बच्चे? 2010 में। अगर हम बात करें आपका राजस्थान के और नृत्यों की, तो राजस्थान में बच्चे एक तो घूमर याद रख लेना, तेरह ताली याद रख लेना, तेरह ताली एमपी का भी है, तेरह ताली एमपी का भी है। एसएससी जीडी ने इस क्वेश्चन को दो बार पूछा है, एक बार विकल्प में राजस्थान को रखा, मध्य प्रदेश को नहीं रखा, एक बार मध्य प्रदेश को रखा, राजस्थान को नहीं रखा। तो क्या बोलोगे? राजस्थान और मध्य प्रदेश दोनों का है, ठीक है। घूमर हो गया, तेरह ताली हो गया, एक आपका गेर हो गया, गेर जो इनकी भील जनजाति करती है, और एक पनिहारी डांस हो गया। पनिहारी कहाँ का है पनिहारी डांस आपका? ये भैया जी पनिहारी डांस हमारा राजस्थान का है, ठीक है। क्या बोलोगे? नेक्स्ट। सर जी एक बच्चा कह रहा है इंग्लिश में भी करवाओ। बच्चे घूमर को इंग्लिश में भी घूमर ही बोलेंगे, अब तुम लिख रहे हो हिंदी टाइपिंग सेक्शन में है घूमर को, ये डांस है। यूनेस्को को यूनेस्को कहेंगे, ये मैंने बोल दिया इंटेंजिबल हेरिटेज साइट बोलते हैं इसको, उसको क्लासिकल डांस बोल दिया, ठीक है जी। अबे तुम अंग्रेजों मान जाओ, थोड़ा सा कोऑपरेट करें, क्योंकि हर एक चीज को ड्यूअल लैंग्वेज में बोलने में बच्चे क्लास डेढ़ घंटे की तीन घंटे हो जाएगी।
अब आते हैं हम क्लासिकल डांस कितने बोले मैंने आपसे? क्लासिकल डांस मैंने आपसे बोले कितने भैया? आपने कहा आठ। जो अच्छे बच्चे वो आंसर करें, जो नहीं जानते वो सीखें। क्या कहेंगे? शास्त्रीय नृत्यों की संख्या कितनी है? आठ है। और शास्त्रीय नृत्य कभी भूलना नहीं। पहला शास्त्रीय नृत्य बोलते हैं भरतनाट्यम। क्या? भरतनाट्यम, जिसको हम सादिर के नाम से जानते हैं, सदिर नृत्य जिसको कहा जाता है, इसका संबंध किस स्टेट से है? दूसरा शास्त्रीय नृत्य है बच्चे मोहिनी अट्टम। क्या बोलोगे? मोहिनी अट्टम, अंग्रेजी में भी मोहिनी अट्टम ही बोलेंगे। मोहिनी अट्टम कहाँ का डांस है? तीसरा बच्चे आपका कथकली हो गया, कथकली, ठीक है। चौथा आपका बच्चे क्या हो गया? चौथा आपका ओडिसी हो गया, ओडिशी हो गया। चौथा आपका बच्चे, पांचवा आपका मणिपुरी हो गया, क्या बोलेंगे? मणिपुरी हो गया, ठीक है। छठा डांस आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, इस बार पेपर देने जाओगे इसी स्लाइड से अगर क्वेश्चन ना आए तो नाम बदल देना, अच्छा सा रखना पर। सत्रिया। सातवां बच्चे आपका कुचिपुड़ी है, कुचिपुड़ी है, ठीक है। और आठवां आपका है, आठवां है आपका कथक, कथक बहुत ध्यान देने की जरूरत है, देखेंगे। पूछेगा कौन सा कहां से संबंध है। भरतनाट्यम कहां का है जी? तो क्या बोलेंगे? भरतनाट्यम भैया जी तमिलनाडु का है। कहां का? तमिलनाडु का है। मोहिनी अट्टम और कथकली दोनों के दोनों कहां के हैं? हमारे कहेंगे भैया जी केरल के हैं। कहां के हैं? केरला, केरला। ओडिसी याद करने की जरूरत ही नहीं है, ओडिशा का ही है, ठीक है। मणिपुरी याद करने की जरूरत ही नहीं है, मणिपुर का ही है। सत्रिया असम का है, कहां का? असम का है। कुचिपुड़ी कहां का है? आंध्रा का है, आंध्रा प्रदेश। और इसके साथ में ये तेलंगाना, क्योंकि आंध्र प्रदेश से ही बना है। कथक कहां का है? यूपी का है। अब बात आई इंपॉर्टेंट, देखना जरा ध्यान से क्या क्वेश्चन पूछ लेगा, जवाब देना। ऐसा कौन सा स्टेट है जिसमें दो शास्त्रीय नृत्य हैं? ऐसा कौन सा स्टेट है, ऐसा कौन सा राज्य है जिसमें दो क्लासिकल डांस हैं? तो क्या आंसर आएगा? केरल। कौन कौन से भैया? कथकली और मोहिनी अट्टम। अब मैं क्वेश्चन पूछ लूं आपसे, ऐसा कौन सा डांस है, ऐसा कौन सा, कौन सा, ऐसा कौन सा शास्त्रीय नृत्य है, शास्त्रीय नृत्य है जो नॉर्थ इंडिया से संबंधित है, जो उत्तर भारत से संबंधित है, मैं आपसे पूछ रहा हूँ which dance is related to North India ऐसा कौन सा है जो उत्तर भारत से है? तो भैया Tamil Nadu South India, Kerala South India South India, Odisha आपका अगर बोले तो साउथ ईस्ट की तरफ़ हो जाएगा। ये नॉर्थ ईस्ट का है, पूर्वोत्तर भारत का, ये नॉर्थ ईस्ट का है, ये साउथ का है, ये आपका हम बोल सकते हैं साउथ ईस्ट। और यूपी किधर है? नॉर्थ में है। तो उत्तर भारत का कौन है? कथक। कौन थकता है? ऐसा बोलना, यूपी के थकते नहीं है, यूपी के थकते नहीं है। कच्ची पूड़ी कौन खाएगा? कच्ची पूड़ी खाएगा अंधा। है? जिसको दिख रहा वो कच्ची पूड़ी खा लेगा, मना कर देगा भैया कच्ची पूड़ी है, पक्की लेके आओ। सत्रिया आसाम सत्र है, संसद का सत्र याद कर लो ऐसे। मणिपुर मणिपुर, कली और मोहिनी अट्टम, ये कहाँ के? केरला के। भरतनाट्यम तुम मिलना, क्या बोले? तुम मिलना, कह रहा तुम मिलना भारत ना मिले। प्रेम ऐसी ही चीज होती है, उसमें आदमी सब कुछ छोड़ देता, कह रहा भारत ना मिले कोई बात नहीं, तुम मिलना। ठीक है, ये तमिलनाडु। क्वेश्चन नंबर दो पर आ जाओ। निम्नलिखित में से कौन भारत के सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न से सम्मानित होने वाली पहली संगीतकार थे? दिल्ली पुलिस 2020 ने भी पूछा और एसएससी ने यह क्वेश्चन कम से कम 15 बार पूछा है, है ना, पिछले चार पांच सालों में। मैं बोलूं कि एसएससी दीवानी है इस क्वेश्चन की, तो कोई डाउट नहीं है। बोलो जी। तो बच्चे तब गलत आंसर करके आए थे, लेकिन शायद मैं इस क्वेश्चन को बहुत बार करा चुका हूं, तो अब तो कोई गलत नहीं करेगा। एम एस सुब्बुलक्ष्मी, हम लोग लता मंगेशकर आंसर कर देते हैं बहुत बार, कभी नहीं करना है। एम एस सुब्बुलक्ष्मी सबसे पहले उन्नीस सौ अट्ठानवे, लता मंगेशकर जी को मिला है 2001 में, 2001। बी एम बाल मुरलीकृष्णन, इनकी बात नहीं करते, भारत रत्न में नहीं है। भीमसेन गुरुराज जोशी, इनको बच्चे 2008 से 9, 8 में घोषणा हुई और 9 में मिला। बच्चे बड़े कंफ्यूज होते हैं, भैया कहीं 8 लिखा हुआ होता कहीं 9। 8 में इनको घोषित किया गया और 9 में इनको दिया गया। ठीक है, तो सबसे पहले किनको? M S Subbulakshmi. M S Subbulakshmi क्या करती हैं भैया? संगीत से संबंधित हैं। किससे? संगीतकार हैं। कौन से संगीत से संबंध है इनका? ये तमिलनाडु की तो रहने वाली हैं। तमिलनाडु की कौन से स्टेट से इनका संबंध है? तमिलनाडु से। और किस संगीत से इनका संबंध है? कर्नाटक म्यूजिक से। कर्नाटका म्यूजिक से इनका संबंध है, यानी कर्नाटका संगीत से इनका संबंध है।
एम एस सुब्बुलक्ष्मी जी सबसे इंपॉर्टेंट बात है बच्चे, पहली महिला या बोले पहली संगीतकार, पहली महिला संगीतकार हैं ये, पहली संगीतकार हैं जिनको रमन मैग्सेसे मिला, पहली हैं ये जिनको कौन सा अवार्ड और मिला सबसे पहले? रमन मैग्सेसे। यानी भारत रत्न तो सबसे पहले पा ही लिया, रमन मैग्सेसे भी सबसे पहले इन्होंने पाया 1974। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तीसरी बात इनकी आएगी बच्चे, यूएन में प्रदर्शन करने वाली पहली महिला है अपने संगीत का। यूएन में इन्होंने जो आपका प्रदर्शन किया था वो किया था, याद रख लेना, 1966 में, 1966 में। तीन चीजें याद होंगी, आंखें बंद करेंगे। 1966 यूएन प्रदर्शन, 1974 रमन मैग्सेसे पाने वाली पहली महिला संगीतकार और भारत रत्न पाने वाली पहली संगीतकार भी यही है। स्टेट तमिलनाडु है इनका। और बच्चे किससे संबंध करते हैं ये आपका कर्नाटका म्यूजिक से। लता मंगेशकर एक गीतकार हैं, ये बी एम बालमुरली कृष्णन भी कर्नाटक म्यूजिक से संबंध रखते हैं। और भीमसेन जोशी की अगर हम बात करते हैं बच्चे कि ये मतलब क्या करते हैं आपका भीमसेन जोशी, तो आप बता पाएंगे। तो ये भी किससे आपका शास्त्रीय गायन से संबंधित हैं, शास्त्रीय, इनके सब के बारे में हम बात करेंगे, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन प्रसिद्ध सितार वादक थे? ये म्यूजिशियन से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि कौन सितार बजाता था, कौन बांसुरी बजाता था। बच्चों के आंसर देखने दो भी, ये क्या चला रखा है, इसको हटाओ आगे से, देखने दो बच्चे कितने होनहार हैं, ये देख तो लूं मैं अपना जरा। बहुत सारे बच्चों का आंसर आ रहा है भैया, जाकिर हुसैन भी बता रहे हैं कुछ। अच्छा नए हो सीख जाओगे, कोई नहीं। जाकिर हुसैन बता रहे हैं कुछ बच्चे, मैं कहूंगा गलत हैं। कुछ बच्चे हरिप्रसाद चौरसिया बता रहे हैं, मैं कहूंगा भैया आप भी गलत हैं। कुछ राजा खान बता रहे हैं, नहीं जी। निखिल बैनर्जी, किससे? निखिल बैनर्जी सितार वादक। ऐसे याद रख लेना, जैसे तार नहीं जोड़ते हम अपने, बिजली भाग गई, किसी ने बिजली के तार जोड़ दिए तो वो एकदम से खिल उठे, खिल उठे। हाँ जी, क्या? अरे नहीं, पोल की कोई जरूरत नहीं है, अच्छे बात, पोल से कुछ नहीं होता। पोल से तुम ये देखना चाह रहे, उत्तर तुम्हें पता ही चल जाता तुम्हारा ठीक है या नहीं है। पोल से क्या होता? अच्छा ये देखना चाहते हो कितने बच्चे गलत कर रहे हैं, उन सब चीजों से अपना दिमाग हटा दो, सिर्फ अपना देखो, अपना ठीक है या नहीं है। पोल नहीं, पोल से बच्चे मुझे कुछ नहीं दिख पाता आपकी स्क्रीन पर आप क्या लिख रहे हैं। जाकिर हुसैन का संबंध है तबला, हुसैन से याद रख लेना, हुस्न में बल होता है, हुस्न में बल होता है। हरिप्रसाद चौरसिया बांसुरी का सबसे बड़ा नाम है, बांसुरी का सबसे बड़ा नाम है, ठीक है। अब हम बात करते हैं सहनाई की। सहनाई का सबसे बड़ा नाम कौन है जरा बताएंगे? सहनाई का, तो सहनाई से एक नाम नहीं भूलेंगे, जस्ट बेसिक नाम मैं आपको बता रहा हूं, पंडित बिस्मिल्ला, पंडित बिस्मिल्ला बोल रहा हूं, सॉरी, क्या बोलोगे? बिस्मिल्ला खान।
वो मैं दूसरा नाम कोई बोलने वाला था, बिस्मिल्लाह खान, ठीक है? किससे? सहनाई से। क्यों इंपॉर्टेंट है बच्चे? क्योंकि बिस्मिल्लाह खान ने क्या किया? लाल किले पर उन्नीस में सहनाई बजाई थी और इतनी बार एसएससी ने पूछा है। 1947 में रेड फोर्ट पर, रेड फोर्ट पर, लाल किले पर, लाल किले पर उन्नीस में सहनाई बजाई और साथ में इनको चारों शीर्ष सम्मान मिले हुए हैं, ठीक है? चारों, यानी कि आपका जो इंडिया के टॉप मोस्ट प्राइज है वो इनको मिले हुए हैं। अच्छा भैया, टॉप मोस्ट प्राइज कौन से होते हैं? भारत रत्न इनको मिला हुआ है, भारत रत्न इनको मिला हुआ है। दूसरा पुरस्कार आप बताओ बच्चे कौन सा होता है? पद्म विभूषण होता है, पद्म विभूषण। बच्चे ये तो जानते होगे ना स्पेलिंग लिखनी थोड़ी बहुत, ये मान के चलूं कि आप दसवीं पास हो, अरे बोल दो थोड़ा थम्स अप करके, ये मान लूँ मैं कि तुम दसवीं पास हो अपनी मेहनत से, ऐसा तो नहीं है नकल वाले हो। P A D M A V I B H U S H A N. तीसरा आपका इससे छोटा भाई पद्म भूषण होगा और चौथा टॉप पुरस्कार भारत का होता है पद्मश्री। चौथे नंबर पर कौन सा अवार्ड आता है? देखो इसके नाम बड़ा दूसरे नंबर पे, ये थोड़ा छोटा नाम तीसरे पे, ये सबसे छोटा नाम चौथे पे। भारत रत्न भारत का सबसे बड़ा पुरस्कार है और बिस्मिल्लाह खान को जो भारत रत्न मिला था वो 2001 में। अभी मैंने एक नाम बताया था आपको कि 2001 में और किसको मिला जरा बताना, 2001 में और किसको मिला जरा बताना, फटाफट से बता दो। अभी नाम बताया था मैंने आपको, अगर ध्यान से सुन रहे हो तो बता पाओ, ठीक है। अब निखिल बनर्जी क्या बजाते हैं? सितार। तो सितार के कुछ नाम याद करो, ठीक है, जो परीक्षा के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। एक नाम है पंडित रविशंकर। पंडित रविशंकर 1999 में भारत रत्न इनको मिला है। ये जो आज मैंने तुमको चार पांच भारत रत्न बताए हैं ना, यही परीक्षा के लिए काफी है। पंडित रविशंकर 1999 भारत रत्न। उमा शंकर मिश्र, क्या बोलोगे? उमा शंकर मिश्र हैं जी, ठीक है। तीसरा नाम आता है आपका शाहिद परवेज जी का, शाहिद परवेज। और चौथा नाम आता है बंदे हसन, बंदे हसन। तो भारत रत्न हमने बात की उन्नीस सौ अट्ठानवे एम एस सुब्बुलक्ष्मी, उन्नीस सौ निन्यानवे पंडित रविशंकर, मैंने आपको बताया 2001 में लता मंगेशकर जी और 2001 में बिस्मिल्लाह खान, ठीक है। आगे आएँगे। निम्नलिखित में से कौन सा मिजोरम राज्य का मुख्य त्योहार है? मिजोरम राज्य का, बहुत बढ़िया। आर्ष सुपर टेंट्रिक, महेश, रूबी शर्मा, बहुत शानदार बच्चे, very good. Vikas Kumar, Ashok Sahu, very good मेरे शेर, वर्षा मौर्य, गजब।
सागा दावा सागा दावा, हॉर्नबिल, चापचार कूट या फिर ओणम। देखो, कभी भी कूट मिले 99 परसेंट मिजोरम का होगा, एसएससी हमेशा पूछती है। कूट कूट का मतलब ही होता है फेस्टिवल। जैसे अगर हम बात करें मिजोरम की, कहाँ का है ये? मिजोरम का। तो मिजोरम में कूट नाम से जितने फेस्टिवल होते हैं, चापचार कूट हो गया, मीम कूट मीम कूट, ठीक है, थाल फवांग कूट, थाल फवांग कूट, ठीक है, मीम कूट, थाल फवांग कूट, और आपका एक ये हो ही गया चापचार कूट, एक पाल कूट होता है, पाल कूट, ठीक है, और एक होता है यहाँ पर एंथूरियम फेस्टिवल। एंथूरियम उत्सव कहाँ पर मनाया जाता है? एंथूरियम उत्सव कहाँ पर मनाया जाता है? तो कूट देखेंगे तो मिजोरम लिखेंगे, ठीक है। अब देखो, ऐसे भी याद कर सकते हो, चाप चार, चाप खाइए तुमने, यस और नो, चाप सोयाबीन की जो चाप होती है, तो चाप खा के क्या आ जाते हैं? मजे आ जाते हैं, मजे, चाप खा के मजे आ जाते हैं। मीम्स देखते हो तुम, इंस्टाग्राम चलाते होगे, फेसबुक, मीम्स कॉमेडी चलती रहती है, मजे आ जाते हैं जी। चाप कैसे खाई जाती है? चाप थाल में खाई जाती है, मजे आ जाते हैं, मजे हैं। कुछ बच्चे कह रहे नो, नहीं खाई तो कोई बात नहीं, जरूरी नहीं है कि खाना ही है, ठीक है। तो ये मिजोरम के फेस्टिवल हो गए। सागा दावा कहाँ का है? ये सिक्किम का सबसे बड़ा त्योहार है। कभी भी पूछे सिक्किम का, सिक्किम का सबसे बड़ा त्योहार कौन सा है, सबसे बड़ा फेस्टिवल, सिक्किम का सबसे बड़ा फेस्टिवल कौन सा है, तो हम कहेंगे सागा दावा। हॉर्नबिल आप बता दो कहाँ मनाया जाता है? बिल में कौन रहता है? नाग रहता है, नाग, नागालैंड। क्या बोलेंगे? नागालैंड, ठीक है। नागालैंड में मनता है एक से दस दिसंबर तक। कितने दिन चलता है? एसएससी ने ना जाने, इसी बार एसएससी सीजीएल प्रीलिम्स में पूछा गया, हॉर्नबिल उत्सव कितने दिन मनाया जाता है? दस दिन। ये बच्चे नागालैंड की स्थापना हुई थी 1962, उसकी खुशी में मनाया जाता है, लेकिन शुरू सन 2000 से हुआ था। ओणम, ओणम कहाँ का है? ओणम केरल का है, केरल का है। ये भी टेन डेज मनाया जाता है, ठीक है। कितने दिन मनता है ये भी? ये भी भैया जी आपका दस दिन मनाया जाता है, ये याद रखना, ठीक है। ये जो चीजें तुम्हें बता रहा हूं ना, ये दोबारा बताने की जरूरत नहीं होनी चाहिए। अगली बार मैं बोलूं ओणम कहाँ का, तुरंत आंसर आना चाहिए भैया केरल टेन डेज। मैं आगे बोलूं आपसे कभी भी, आज मैं थोड़ा समय लगा रहा हूं इन चीजें पे ताकि आपको ये डायरेक्शन मिल चुके कि किस तरह से हम पढ़ेंगे, लेकिन दोबारा तुमको बताना है। फिर मैं इसके नेक्स्ट लेवल की चीजें आपको बताऊंगा कि ये कौन से महीने में मनाया जाता है। इस तरह से हमारी तैयारी क्रम हमेशा रहेगा।
प्रसिद्ध भारतीय किशोरी उन्नति हुड्डा निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? ठीक है, बहुत नाम रोशन किया इन्होंने। स्क्वैश की खिलाड़ी हैं, टेबल टेनिस की खिलाड़ी हैं, बैडमिंटन की खिलाड़ी हैं, या फिर लॉन टेनिस की खिलाड़ी हैं। तो हम कहेंगे भैया उन्नति हुड्डा बैडमिंटन की खिलाड़ी हैं। ठीक है, सामने फ़ोटो लगा हुआ है। और बैडमिंटन की अगर मैं आपसे बात करूँ, ज्वाला गुट्टा एक नाम बहुत पूछा जाता है। ज्वाला गुट्टा किस खेल से जुड़ी हुई हैं? बैडमिंटन से जुड़ी हुई हैं। अश्विनी पोनप्पा अश्विनी पोनप्पा का संबंध किस खेल से है? तो हमारा आंसर हमेशा आएगा कि भैया जी बैडमिंटन से संबंधित है। अश्मिता चलिहा का संबंध किससे है? अश्मिता चलिहा का संबंध किससे है? तो हम कहेंगे बैडमिंटन से इनका संबंध है। किससे? बैडमिंटन से। अच्छा, उन्नति हुड्डा क्यों इंपॉर्टेंट है जी? उन्नति हुड्डा अभी बहुत चर्चा में रही बच्चे, इनके बारे में नोट करना, इनकी चर्चा का कारण था ओडिशा, सॉरी क्या बोलोगे, इनकी चर्चा का कारण था जो ओडिशा में अभी टूर्नामेंट हुआ आपका, ओडिशा एकल टूर्नामेंट, एकल बैडमिंटन टूर्नामेंट हुआ, वो इसकी विजेता है। बैडमिंटन टूर्नामेंट, टूर्नामेंट ठीक है 2022 की ये कौन है? विजेता है, इसीलिए बहुत चर्चित है। तो एसएससी उन्हीं क्वेश्चंस को पूछता है जो बहुत चर्चा में हो। स्क्वैश की बात करें, स्क्वैश से जैसे एक नाम मैंने लिखा अश्विनी पोनप्पा, तो यहां कभी कंफ्यूज मत होना। एक है जोसना चिनप्पा, इसमें बच्चों को बड़ा कंफ्यूजन होता है, या तो भैया ये कैसा नाम है। जोसना चिनप्पा का संबंध किससे है? तो वो आपका स्क्वैश की खिलाड़ी हैं। टेबल टेनिस से एक नाम मैं आपसे कहूं तो मोमा दास, क्या बोलोगे? मोमा दास का संबंध किससे है? तो टेबल टेनिस से हो जाएगा। और लॉन टेनिस आपसे पूछ ले तो क्या बोलोगे? अंकिता रैना हम कहेंगे। अंकिता रैना का संबंध किससे है? ये हमारा संबंध है लॉन टेनिस से। Ankita Raina lawn tennis. Moma Das पूछे टेबल टेनिस, ठीक है। और आपका स्क्वैश पूछे तो क्या कहेंगे? जोसना चिनप्पा। अश्विनी पोनप्पा किससे? आपका बैडमिंटन से, ठीक है। कोई दिक्कत, कोई परेशानी? आगे चलते हैं। The inheritance of loss पुस्तक के लेखक कौन है? अभी पूछी गई हाल ही में एमटीएस में, अभी तीन या दो या तीन दिन पहले ही पूछी गई है, हमेशा से इंपॉर्टेंट रही है। आगे देखेंगे। अरुंधति रॉय, किरण देसाई, चेतन भगत या फिर झुम्पा लाहिड़ी, क्या आंसर होगा? बहुत सारे बच्चों का आंसर आया भाई C C C C B B B, बहुत सारे बच्चों का। किरण देसाई वाले सारे बच्चे ठीक हैं। किरण देसाई की एक और बुक है बच्चे, इंडिया पैक 2003, ये एसएससी की दोनों फेवरेट बुक हैं।
इंडिया पैक 2003 के लेखक कौन है? तो किरण देसाई हैं, ठीक है। इनहेरिटेंस ऑफ़ लॉस, ये बड़ी पुस्तक है। इसके लिए बच्चे आपका 2006 में 2006 में बुकर पुरस्कार जीत चुकी हैं किरण देसाई। बुकर पुरस्कार। और एसएससी ने कैसे पूछा कि किरण देसाई को बुकर पुरस्कार किस पुस्तक के लिए मिला? तो किस पुस्तक के लिए? इनहेरिटेंस ऑफ़ लॉस के लिए। अरुंधति रॉय की पुस्तक the God of small things, the God of small things, the God of small things पुस्तक के लेखक हैं। चेतन भगत जी की कौन सी किताब याद करें भैया, जो आपके लिए इंपॉर्टेंट? किताबें बहुत लिखी हैं इन्होंने, हाफ़ गर्लफ्रेंड से लेकर के हाफ़ बॉयफ्रेंड, मतलब हाफ़ बॉयफ्रेंड नहीं लिखी, हाफ़ गर्लफ्रेंड लिखी है, लेकिन एक इनकी पुस्तक है 400 डेज और एक three mistakes in my life जो आपको याद करनी है। थ्री मिस्टेक्स जिसके ऊपर एक मूवी बनी है बॉलीवुड की, mistakes in my life, Bollywood की एक मूवी बनी है, सुशांत सिंह राजपूत की मूवी है काय पोचे, अगर आपने देखी हो कभी तो। झुम्पा लाहिड़ी ये भी बड़ी लेखिका हैं और इनकी पुस्तक है the namesake. The namesake पुस्तक की लेखिका कौन है? झुम्पा लाहिड़ी हैं। कौन है? झुम्पा लाहिड़ी हैं। झुम्पा लाहिड़ी हैं, ठीक है। क्या बोला मैंने? Arundhati Roy the God of small things, ठीक है। Kiran Desai inheritance of loss 2006 में बुकर प्राइज मिला। झुम्पा लाहिड़ी the namesake और आपका चेतन भगत 400 डेज और थ्री मिस्टेक्स इन लाइफ, ठीक है। आगे आएँगे। <laughs> ठीक है भैया, कुछ भी बोल देते हो। नहीं बच्चे ऐसे नहीं, कुछ भी नहीं बोल देते तो मजाक में ऐसे बोल देते हैं, अपनी फैमिली में खड़े हुए हैं ऐसे समझो भाई भाई हो, <laughs> भाई बहन हम आपस में जैसे बोलते हैं ऐसे बोल सकते हैं। सर जी एक बच्चे ने फिर से बोला, बच्चे मैंने बोला ना ऐसे आप नहीं बोले इस क्लास के बारे में, पहले आप इसके बाद क्लास के बारे में जाने। सर जी बीच बीच में से मत पढ़ाओ, टॉपिक लेके आओ। टॉपिक भी तो बीच में से ही होता है, <laughs> किसी ना किसी का तो बीच टॉपिक भी है। ऐसी बातें ना करें, प्रैक्टिस सेट है और ये प्रैक्टिस सेट कंप्लीट करना, बात खत्म। बार बार नहीं समझा सकता मैं आपको, ये शायद जो इससे जुड़ा हुआ रहेगा वो परीक्षा हॉल में जाके उस बात को समझ पाएगा। बीच बीच में से ज़्यादा जरूरी था या फिर दाएँ बाएँ से ज़्यादा जरूरी था। <laughs> बांदीपुर टाइगर रिजर्व कहाँ है? राजस्थान का है, मध्य प्रदेश, केरल या फिर कर्नाटक? तो बांदीपुर टाइगर रिजर्व कहाँ है भैया? कर्नाटक में है। कर्नाटक में ही भद्रा टाइगर रिजर्व है।
भद्रा टाइगर रिजर्व आपसे कभी पूछे क्या कहेंगे? भद्रा टाइगर रिजर्व भी भैया जी कर्नाटक में है। और अगर हम पूछ ले आपका दांदेली, क्या बोलेंगे? दांदेली टाइगर रिजर्व कहाँ पर है? ये हमारा कर्नाटक में है। तीसरा बच्चे नागरहोल, नागरहोल टाइगर रिजर्व कहाँ पर है हमारा? ठीक है, क्या बोलते हैं? ऐसे बोलते हैं भद्रा, भद्र बोलते हैं अच्छे इंसान को, बोलते भद्र बनो, नाटक मत करो। धांधली, धांधली का नाटक मत करो, धांधली का नाटक मत करो। नागर हो हल्ला मत करो, नाटक मत करो। ठीक है, ऐसे याद करते कर्नाटक के। और बंदी, बंदी क्या करती है? बंदी नाटक करती है। बंदी और बंदा समझते हो तुम, हैं? तो वो नाटक करती है, तो ऐसे याद करने ना। बांदीपुर कहाँ का है? आपका कर्नाटक का है। अच्छा, जब टाइगर की बात आई तो टाइगर प्रोजेक्ट कभी मत भूलना। टाइगर प्रोजेक्ट कब शुरू हुआ? टाइगर प्रोजेक्ट, और तुम देखा करो कमेंट सेक्शन में बच्चे आंसर करते हैं, जिनको उत्तर नहीं पता होता ना, कुछ भी नहीं लिखना है। देखो बच्चे उत्तर कर रहे, बच्चों को उत्तर कहाँ से पता चला? पढ़े होंगे यहीं से, तो उत्तर पता है, तो आप भी एक दिन उत्तर देंगे। ये कॉन्फिडेंस रखना है कि ये बच्चे दे सकते हैं तो मैं भी दे सकता हूँ। 1973 टाइगर डे मैं आपसे पूछूँ, टाइगर डे कब मनाया जाता है? टाइगर डे कब मनाया जाता है? बाघ दिवस इसको हम बोलते हैं। क्या बोलते हैं? बाघ दिवस 29 जुलाई को मनाया जाता है। क्या? 29 जुलाई को मनाया जाता है। ठीक है, ये बात आपको पता होनी चाहिए। और टाइगर प्रोजेक्ट के बारे में बहुत सारी बात है। अगर हम पूछे आपसे कुल टाइगर रिजर्व देश में कितने हैं, कुल टाइगर रिजर्व देश में कितने हैं, तो हम कहेंगे टाइगर रिजर्व भैया जी देश में कुल तिरपन है। कितने हैं? कुल टाइगर रिजर्व तिरपन है। राजस्थान का राजा के स्थान के लिए याद रख लेना, राजा का जो स्थान है वो केवल और केवल रण से मिलेगा। केवला देव, केवल याद रख लेना, केवला देव, केवल और केवल रण से मिलता राजा का स्थान। ये जो नौकरी है ना, ये रण से मिलेगी। ऐसे नहीं घर बैठे हो शिकायतें कर रहे हो, ऐसे हो जाए वैसे हो जाए नौकरी मिल जाए, ऐसा नहीं मिलती नौकरी। वर्दी दिल्ली पुलिस की तो बिल्कुल नहीं मिलती है, मेहनती को मिलती है। राजा का स्थान केवल और केवल रण से मिलेगा, रण से। अच्छा जी भैया इसमें तो रिस्क है। हाँ रिस्क तो है रण करने में, तो रिस्क भी कैसा, घना रिस्क है, घना रिस्क है। ठीक है, मध्य प्रदेश का बच्चे, मध्य प्रदेश का कान्हा टाइगर रिजर्व याद रख लेना, कान्हा, कान्हा टाइगर रिजर्व। और अगर केरल की बात करते हैं तो केरल का एक टाइगर रिजर्व हम याद कर सकते हैं, पेरियार। केरल के कैसे रहते हैं? पढ़े लिखे, केरल में सबसे ज़्यादा लिटरेसी रेट है। सबसे ज़्यादा साक्षरता किस राज्य की हमारे यहाँ? सबसे पढ़ा लिखा स्टेट कौन सा? केरल। तो केरल के परे रहते हैं यारी से। तुम भी इतने पेपर है ना इस यारी से जो निकल लेते हो ना तुम मोटरसाइकिल बैठ के गाड़ी में, उसने हॉर्न मारा और तुम उसके साथ मार्केट। परे हो जाओ यारी से थोड़ा। दोस्त कहीं नहीं जाएगा अच्छा है तो ठीक है? The great bath की खोज निम्नलिखित में से किस सभ्यता में हुई थी? बोलेंगे जी। The great bath great bath का मतलब विशाल स्नानागार, जो आपको इमेज में भी लग रहा है, ठीक है? इधर से उतर के जाते थे ये सीढ़ियों में और इधर से। आठ हज़ार साल पहले, भैया मज़बूत स्विमिंग पूल बनाया हुआ है इन्होंने तो। आज हमारे पास अब भी ऐसा नहीं है, हम तो नल के नीचे बैठ के नहा रहे हैं, ट्यूबवेल में नहा रहे हैं हम जाके, हैं? ये ये तो मस्ती में है, स्विमिंग पूल समझो भाई इनके पास। तो ये बहुत चर्चित क्वेश्चन है, बहुत चर्चित क्वेश्चन कैसे है? ग्रेट बात किस सभ्यता में मिला? तो सिंधु घाटी सभ्यता में मिला, लेकिन बच्चे क्या बोलते हैं उसको? मोहन जोदड़ो की सभ्यता। मोहन जोदड़ो, मोहन जोदड़ो याद रख लेना। खोज की इसकी किसने? आर डी बनर्जी ने। आर डी राखल दास को क्या नाम है? राखल दास बनर्जी। आर डी बनर्जी ने कब खोज की थी? आपका 1922 में। हड़प्पा को किसने खोजा था? दयाराम साहनी। हड़प्पा दयाराम साहनी, दयाराम साहनी 1921 में, ठीक है। अच्छा, चानूदारो, ये हड़प्पा कहाँ पड़ता है भैया? हड़प्पा की अगर बात करें तो कहना भैया किसी से भी पाकिस्तान में पड़ता है, वर्तमान पाकिस्तान में। मोहनजोदड़ो पाकिस्तान में, चानूदारो पाकिस्तान में, और लोथल कहाँ पर है? लोथल है जी गुजरात में। लोथल कहाँ पर है? गुजरात में। यहां पर था एक डॉकयार्ड। डॉकयार्ड समझते हो? यस और नो? बंदरगाह। एसएससी ने तीन नाम से पूछा है इस क्वेश्चन को, गोदीवाड़ा लिखकर भी पूछा है। सिंधु घाटी का गोदीवाड़ा कहाँ था, बंदरगाह कहाँ था और डॉकयार्ड कहाँ था, यानी कि व्यापार करते थे। डॉकयार्ड का मतलब यहाँ जहाज रुकते थे आकर के लोथल में। अच्छा भैया, सिंधु घाटी सभ्यता के लोग व्यापार करते थे? हाँ जी, व्यापार करते थे। आपका अरब देशों से इनका बहुत व्यापार उस समय होता था, ठीक है, बंदरगाह इनके पास था। अब आते हैं ग्रेट बाथ पर। देखो ग्रेट बाथ से क्या क्या क्वेश्चन एसएससी पूछता है। ग्रेट बाथ पहले तो पूछ लेता है इसकी लंबाई कितनी है, 11.88 मीटर इसकी लंबाई है, यानी कि ये वाली जो इसकी लंबाई है। इसकी चौड़ाई पूछे, ये वाली चौड़ाई तो 7.01 मीटर। और एक विशेष क्वेश्चन पूछा है कि स्नानागार की आपका क्या गहराई कितनी थी, जो नहाने का था स्नानागार की गहराई कितनी थी? 2.43 मीटर। अब एक क्वेश्चन मैं तुमसे पूछूँगा, फ़ोटो को गौर से देखना। ये भी पीसीएस का क्वेश्चन है, हालाँकि थोड़ा टफ क्वेश्चन है। उसने क्वेश्चन दिया कि जो ग्रेट बाथ है, उसमें सीढ़ियाँ थी सीढ़ियाँ थी पश्चिम की तरफ़ या एक ऑप्शन में दिया पूर्व की तरफ़ और एक ऑप्शन में दिया पश्चिम और पूर्व दोनों की तरफ़ या एक ऑप्शन में दिया इनमें से कोई नहीं। तो जो विशाल स्नानागार मिला, उसमें जो सीढ़ियाँ थी, वो नौ नौ सीढ़ियाँ ये किस तरफ़ से थी? सिर्फ़ वेस्ट की तरफ़, ठीक है? बोलेंगे भी फटाफट से। या ईस्ट की तरफ़, ये वेस्ट और ईस्ट की उसकी लोकेशन थी जो यहाँ पर बना हुआ था, दोनों तरफ़, ये हुई ना बात, गजब। और मोहन जोदड़ो से बच्चे और क्या क्या मिला है? जो इंपोर्टेंट है परीक्षा के लिए, मोहन जोदारो बोलते हैं इसको वैसे। मोहन जोदाड़ो से एक विशाल अन्नागार भी मिला है, ग्रेनरी, ठीक है, ये तो ग्रेट बात हो गया। एक आपका ग्रेनरी, ग्रेट ग्रेनरी भी मिली है आपका, ये भी कहाँ से मिली? मोहनजोदड़ो से। और ये सबसे विशाल इमारत है। आपसे पूछे ना बिगेस्ट बिल्डिंग कौन सी है, पूरी सिंधु घाटी सभ्यता में सबसे बड़ी बिल्डिंग कौन सी है, तो ग्रेट बात मत लिखना कभी भी। क्या लिखना है हमको? विशाल इमारत कौन सी है? ग्रेनरी है। और एक मिली कांस्य की नर्तकी, कांस्य की नर्तकी, कांसा एक बच्चे अलॉय है, मिश्र धातु है, इसको बोलते हैं हम क्या? कांसे की नर्तकी, यानी कि ब्रॉन्ज डांसिंग गर्ल मिली, bronze dancing girl, bronze dancing girl, कांसे की नर्तकी मिली। अब मुझे एक बात बताओ, जो कांसे की नर्तकी है, जैसे यूपी पैट परीक्षा हुई यूपी में, तो उसमें पूछ लिया एक कठिन क्वेश्चन इतिहास में कि कांसे की नर्तकी किस विधि से बनाई गई थी, तो किससे बनाई गई थी? लुप्त मोम विधि से बनाई गई। कौन सी विधि से बनी ये? लुप्त मोम विधि। और मैं तुमको एक थोड़ी सी चीज गाइड कर दूँ, वो सुनना। क्या बोलोगे? लोस्ट, लोस्ट वैक्स मेथड। जिन बच्चों को ये रहता है ना कि भैया मैं थोड़ा एक डिटेल में भी पढ़ना चाहता हूँ थ्योरी, तो बच्चे यूट्यूब है ना ये, इस यूट्यूब पर आप जा कर के सर्च कर सकते हो एक चीज, जो बच्चे थ्योरी पढ़ना चाहते हैं, बेसिक कभी पढ़ा ही नहीं है, तो भास्कर सीरीज है बच्चे हमारी, वो हमने इसी यूट्यूब पर हर हर प्यारे बच्चे एग्जाम को ध्यान में रखते हुए कराई हुई है। थ्योरी आप पढ़ सकते हैं भास्कर सीरीज से। आप लिख लें Bhaskar series history Naveen sir मेरी क्लास है, Bhaskar series R W A geography, Bhaskar series polity, Bhaskar series science, Bhaskar series, सब मिल जाएगा आपको। ठीक है, आगे चलें, कोई दिक्कत? बात समझ में आई? जो थ्योरी पढ़ना चाहते हैं उन बच्चों को मैं गाइड कर रहा हूँ। बहुत बढ़िया सुखदेव सिंह मेरे भाई, बहुत सारा प्यार, लव you to. आगे आएँगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है।
निम्नलिखित को कौन सा विकल्प मौर्य साम्राज्य के शासकों के सही कालानुक्रमिक क्रम को दर्शाता है? बृहद्रथ के बाद चंद्रगुप्त हुआ, चंद्रगुप्त के बाद बिंदुसार हुआ और फिर अशोक हुआ। अशोक हुआ या अशोक के बाद बृहद्रथ हुआ? या चंद्रगुप्त, फिर बिंदुसार, फिर अशोक, फिर बृहद्रथ। तो मैं तो कौन से ऑप्शन के साथ जाऊँगा जी? जो आप कह देंगे उसी के साथ जाऊँगा। तो आपका आंसर आया सी। ठीक है, अब देखना ध्यान से कैसे। ये क्या है जी? ये देख रहे हैं मौर्यन एम्पायर। मौर्यन जो एम्पायर है बच्चे, ये आपका 322 बीसी से लेकर के 185 बीसी तक रहा मौर्यन एम्पायर। इसमें जो शासक रहे, सबसे पहले कौन रहे? चंद्रगुप्त मौर्य। चंद्रगुप्त मौर्य। और इतना पूछा गया ना एसएससी द्वारा कि चंद्रगुप्त मौर्य गद्दी पर कब बैठे, तो 322 में बैठे। क्या बोलोगे? 322 से लेकर के दो सौ अट्ठानवे बीसी तक बैठे। ठीक है, फिर आपका इनके बाद में बिंदुसार, बड़ा आसान है याद करना, अभी याद कराऊँगा। बिंदुसार दो सौ अट्ठानवे बीसी से लेकर के दो सौ तिहत्तर बीसी तक, और इसके बाद में महान सम्राट अशोक, ठीक है, अशोक दो सौ उनहत्तर से लेकर के, क्यों भैया दो सौ तिहत्तर में नहीं बैठे थे? नहीं, चार साल संघर्ष किया इन्होंने गद्दी के लिए बीसी में। तो बच्चे ऐसे याद कर सकते हैं, उल्टा सी बी ए। और अंतिम शासक कौन था इनका? इस वंश का अंतिम शासक है बृहद्रथ। अंतिम emperor, the last emperor is कौन? कौन था आपका? बृहद्रथ था, बृहद्रथ। बात समझे, उल्टी एबीसी याद करनी है, सी बी ए। आगे कभी बताऊँ तो ये बेसिक चीज याद रखेंगे। मौर्य साम्राज्य में कौन? पहले चंद्रगुप्त, फिर बिंदुसार और फिर अशोक। वो दिक्कत आगे आएँगे, फिर बताऊँगा इनकी चीजें। मैं आपको किसी दिन चाणक्य के बारे में बताऊँगा, लेकिन मैं तब आपसे जानना चाहूँगा कि भैया मुझे एक चीज बता दो ना, चंद्रगुप्त मौर्य गद्दी पर कब थे? तो आप कहेंगे भैया जी 322 से दो सौ अट्ठानवे तक थे, यानी कि 24 वर्षों तक गद्दी पर रहे थे। ठीक है, आगे आएँगे। भैया हिंदी में आएगा दिल्ली पुलिस में या इंग्लिश में? दोनों लैंग्वेज में आएगा, जो आप चुने। ठीक है, क्वेश्चन आपके सामने वैसे भी दोनों उसमें रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है, आप पढ़ पाओगे, हिंदी इंग्लिश दोनों में रहेगा, जैसे यहाँ फॉर्मेट है ऐसे ही मिलेगा। ओके, निम्नलिखित में से कौन सा अलाउद्दीन खिलजी के दरबारी कवि थे जिन्होंने प्रसिद्ध कविता हस्तबिहिष्ट लिखी थी? हस्तबिहिष्ट। अमीर खुसरो, चंद्रबरदाई, आगा हसन अमानती या फिर हरिषेण। तो क्या बोलेंगे, कौन थे भैया? अमीर खुसरो। अमीर खुसरो, अमीर खुसरो की किताब है हस्तबिहिष्ट। और किताबें कौन कौन सी हैं अमीर खुसरो की? बहुत पूछी जाने वाली तुगलक नामा, तुगलकों के बारे में भी इन्होंने लिखा है, तुगलक नामा। नूर सिपिहिर, नूर सिपिहिर बुक किसकी है?
सिपिहिर। और आपका आशिका बुक किसकी है? आशिका उल अनवर है, लेकिन आप आशिका याद कर सकते हैं। तो ये है अमीर खुसरो। अमीर खुसरो को ही हम क्या बोलते हैं बच्चे? तोता ए हिंद। तोता ए हिंद किसको कहा जाता है? दरअसल में तूतिए हिंद था और तूतिए का मतलब आपका मैना होता है, लेकिन वो धीरे धीरे टाइम के साथ तोता हो गया, ठीक है। तोता ए हिंद। अच्छा इन्हीं को हम क्या बोलते हैं? खड़ी बोली का जनक कौन है जो ये एनसीआर में बोली जाती है? खड़ी बोली की रचना, खड़ी बोली की जो रचना है, जो रचनाएँ लिखी, उसका जनक कौन है? वो है आपका अमीर खुसरो। तबला का जनक किसको कहोगे? तबला किसने आविष्कार किया? तबला का जनक कौन है आपका? वो अमीर खुसरो है। ये आठ सुल्तानों के टाइम पर रहा था। बड़ा पूछा जाता है, अमीर खुसरो ने कितने सुल्तानों का दरबार देखा? आठ सुल्तानों का दरबार इसने देखा था। आठ सुल्तानों का दरबार। तो किसका दरबारी कवि है? अलाउद्दीन खिलजी का। और अलाउद्दीन खिलजी गद्दी पर है बच्चे आपका बारह सौ नब्बे, छह छियानवे और बीस, बारह सौ छियानवे से तेरह सौ सोलह। अलाउद्दीन खिलजी, ये जो कार्यकाल बता रहा हूं ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो कब से कब तक रहा? बारह सौ छियानवे से तेरह सौ सोलह तक रहा। आगे आएंगे। बक्सर का युद्ध, बक्सर का युद्ध हेक्टर मुनरो के नेतृत्व वाली। अब इससे क्या होगा, हमारा आज जैसे बेसिक क्लास हुई तो एक क्रम बन गया। अब मौर्य साम्राज्य में हम जान गए कि मौर्य साम्राज्य में पहला शासक कौन था, तो हम मौर्यों के बारे में जानेंगे। तो ये क्या हो जाएगी हमारी क्लास फिर डिटेल में हो जाएगी, यानी मौर्य साम्राज्य के बारे में हमको सब कुछ पता चल जाएगा। जैसे आज हम अंग्रेजों के बारे में बक्सर युद्ध, आपको आगे पता होना चाहिए बक्सर युद्ध कब हुआ, इसके एडिशनल चीजें हम जानेंगे। बहुत बढ़िया, बहुत गजब उत्तर आते हुए भी बच्चों के देखते हैं ठीक भी है या नहीं है। बी आंसर दे रहे हैं बच्चे। बक्सर का युद्ध हेक्टर मुनरो के नेतृत्व वाली ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की कमान के अधीन सेनाओं और की संयुक्त सेनाओं के बीच हुआ। तो एक तरफ तो हेक्टर मुनरो है, किसकी तरफ से? British East India Company, East India Company जो अंग्रेजों की थी उसकी तरफ से। दूसरी तरफ कौन थे? मीर कासिम, मुगल बादशाह आलम द्वितीय और अवध का शुजाउद्दौला। और बच्चे ये तीन युद्ध हैं, इन तीनों युद्धों के बारे में आपको पता होना चाहिए। एक तो सत्रह सौ सत्तावन का प्लासी का युद्ध है। प्लासी का युद्ध कब हुआ था? 23 जून सत्रह सौ सत्तावन। 23 जून सत्रह सौ सत्तावन प्लासी वॉर हुआ। प्लासी वॉर में कौन-कौन लड़े आपका? एक तो अंग्रेजों की तरफ से क्लाइव था। क्लाइव किसकी तरफ से रहा? ईस्ट इंडिया कंपनी की तरफ से। और खिलाफ में कौन था? बंगाल का नवाब सिराजुद्दौला। बंगाल का नवाब कौन था? सिराज।
जीत किसकी हुई? क्लाइव की जीत हुई। तो एक क्वेश्चन पूछा जाता है आपसे कि भारत में अंग्रेज़ी शासन की शुरुआत किस युद्ध से हुई? तो भारत में अंग्रेज़ी शासन की शुरुआत किस युद्ध से हुई? तो आप लिख सकते हैं शॉर्ट में, अंग्रेज़ी शासन की शुरुआत प्लासी के युद्ध से। लेकिन बच्चे शुरुआत ना पूछ करके ये पूछे, वह कौन सा युद्ध है जिससे अंग्रेज़ी शासन स्थापित हुआ? तो वो बक्सर का युद्ध है। ये हुआ था 22 अक्टूबर 1764 को। एक तरफ़ हेक्टर मुनरो, एक तरफ़ मीर कासिम, मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय इकट्ठा हो गया आपका, और साथ में अवध का नवाब शुजाउद्दौला को भी ले लिया। लेकिन तीनों हार गए और जीत किसकी हुई? जीत हुई ईस्ट इंडिया कंपनी की। तभी तो अंग्रेज़ी राज स्थापित हुआ। ठीक है? एक आपका तीसरा युद्ध आता है, तीसरा युद्ध आता है जिसमें हम कह सकते हैं आपका सत्रह सौ साठ वांडीवास का युद्ध। वांडीवास का वार कब हुआ? ये आपका बच्चे 1760 में हुआ। ये ब्रिटिश सेना जो ब्रिटिशर्स थे और वर्सेज फ्रांसीसी, फ्रांसीसियों के मध्य हुआ। और आप एसएससी सीजीएल मेंस की अगर क्वेश्चन देखोगे तो पूरे इतिहास में सिर्फ़ इन तीन युद्धों पर एसएससी सीजीएल मेंस सिमट के रह गया। हर शिफ्ट, हर दूसरी शिफ्ट में क्वेश्चन पूछा गया। ये किसी में पूछ लिया कि बक्सर युद्ध किसके बीच में हुआ, किसी में पूछ लिया प्लासी युद्ध किस किस के बीच हुआ, किसी में पूछा वांडीवास का युद्ध किसके बीच हुआ, किसमें कौन जीता, तो जीत तीनों में किसकी हुई है, अंग्रेज़ों की हुई है। ठीक है, कोई दिक्कत? आगे आएँगे। कुछ बच्चे पानीपत लिखने लग गए हैं, वेरी गुड। चलो भाई, नहीं ज़रूरत है मोटिवेशन वीडियो, बुक पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आगे आएँगे। भारत के संविधान सभा में चुनाव हुए थे। चुनाव कब हुए थे संविधान सभा के? जुलाई 1946, अगस्त 1945, नवंबर। अब देखो पॉलिटिक क्वेश्चन हम कैसे करेंगे। पॉलिटी में हम संविधान सभा के बारे में बेसिक आज जानेंगे और धीरे धीरे हम क्रम से चलते रहेंगे। प्रस्तावना, फिर आपका हम चलेंगे नागरिकता, मौलिक अधिकार, फिर मौलिक कर्तव्य, फिर राष्ट्रपति, फिर उपराष्ट्रपति, संसद, इस तरह से आगे बढ़ते रहेंगे। ठीक है, जब तक एक टॉपिक को पूरा क्वेश्चन के माध्यम से हम कवर नहीं कर लेंगे तब तक आगे नहीं जाएंगे। चलो जी, संविधान सभा के चुनाव जुलाई 1946 कहना ठीक होगा क्या? हाँ जी, जुलाई 1946 में हुए थे। पहली बैठक कभी पूछे आपसे, संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई? तो पहली बैठक हम क्या कहेंगे भैया, पहली बैठक हुई 9 दिसंबर 1946 को। ठीक है, और क्या चुने गए इस दिन? अस्थाई अध्यक्ष चुने गए थे। कौन? अस्थाई अध्यक्ष चुने गए थे आपका, क्या कहेंगे, अस्थाई अध्यक्ष चुने गए आपका सच्चिदानंद सिन्हा। कौन थे? सच्चिदानंद सिन्हा।
अगली बैठक कब हुई थी बच्चे? अगली बैठक हुई थी हमारी 11 दिसंबर को, और उस दिन स्थायी अध्यक्ष कौन किसको चुना गया? भाई इनको तो इसलिए चुन गया, गया था क्योंकि ये सबसे वरिष्ठ थे, भाई चुन लेंगे आगे एक परमानेंट। और स्थायी अध्यक्ष कौन बने थे? राजेंद्र प्रसाद, जो भारत के पहले राष्ट्रपति भी थे, राजेंद्र प्रसाद बने। आपसे पूछ लेगा पहले उपाध्यक्ष कौन बने थे, फर्स्ट वाइस प्रेसिडेंट कौन बने संविधान सभा के, तो क्या बोलेंगे? हरेंद्र कुमार मुखर्जी, हरेंद्र कुमार मुखर्जी बने थे भैया जी। और आपसे पूछे अगर क्या, हाँ ये तीन पूछेगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। और बच्चे जैसे संविधान सभा के चुनाव हुए तो पहली बैठक भी पूछ सकता है, तो अंतिम बैठक क्यों नहीं पूछ सकता? बिल्कुल पूछ सकता है। अंतिम बैठक कब हुई थी? तो अंतिम बैठक हम कहेंगे 24 नवंबर, 24 नवंबर 1946 को हुई थी, ठीक है, 1946 को हुई थी। तो संविधान सभा के चुनाव हुए जुलाई 1946, हाँ ये भी पूछ सकता है। संविधान सभा का गठन कब हुआ था? चुनाव हुए, चुनाव पूरे हो गए तो संविधान सभा बनी, और संविधान सभा का गठन बताओ भाई, और वो टॉपर ऑफ द क्लास हो जाएगा जो बता दे संविधान सभा का गठन कब हुआ था। तो गठन कब हुआ था आपका? 6 दिसंबर को हुआ था 1946 में, यानी पहली बैठक से तीन दिन पहले, पहली बैठक से तीन दिन पहले, ठीक है, ये बात याद रखें। बेसिक चीजें हुई, आगे चलें। निम्नलिखित में से किसका उल्लेख संविधान की प्रस्तावना में नहीं है? प्रियम्बल पढ़िए। ये कहते हैं कि जब हम छात्र हैं, हम सब छात्र हैं, तो जब हम सब छात्र हैं तो हमको वो पॉलिटी कहते हैं कि जो हमारा संविधान है उसका आईना है प्रियम्बल, वो प्रस्तावना हम सबको पढ़नी चाहिए, हम सबको देखेंगे। तो किसका उल्लेख संविधान की प्रस्तावना में नहीं है? संप्रभुता के बारे में बात है जी है, अखंडता के बारे में बात है, गणतंत्र होने के बारे में बात है, कहीं सुरक्षा की बात की गई है क्या? नहीं जी भैया, कहीं भी प्रस्तावना में सुरक्षा की बात नहीं आती है, ठीक है। और याद रख लेना, इसमें एक संशोधन हुआ था बयालीसवें कॉन्स्टिट्यूशनल, बयालीसवें कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से, बयालीसवें संविधान संशोधन से क्या-क्या बच्चे जोड़ा गया था बताएंगे, कौन से तीन शब्द जोड़े गए प्रस्तावना में। संविधान संशोधन से समाजवादी, क्या बोलेंगे, समाजवादी शब्द जोड़ा गया, आपका धर्मनिरपेक्ष शब्द जोड़ा गया, क्या बोलोगे, धर्म निरपेक्ष शब्द जोड़ा गया, और आपका अखंडता शब्द को जोड़ा गया। ये तीन शब्द किससे जुड़े हैं? बयालीसवें संविधान संशोधन से। अब देखो प्रस्तावना से कैसे क्वेश्चन बन सकते हैं, तो उसके लिए आपको प्रस्तावना को देखना होगा। सीन टू पे लगा देंगे, एक बार बच्चे देख लेंगे सारे। ये प्रस्तावना पढ़ना बड़े ध्यान से, देखो कैसे।
क्या लिखा हुआ है? ये प्रियम्बल है बच्चे। प्रियम्बल में क्या लिखा हुआ है जरा ध्यान से पढ़ेंगे। देख पा रहे हैं? पहले तो थम्स अप करके बताओ कि आप लोगों को ये दिख रहा है जो मैं आपको पढ़ाना चाह रहा हूँ। देख पा रहे हैं कि आप लोग ये पढ़ें। एक क्वेश्चन पूछा जाता है आपसे, भारत की प्रस्तावना किस शब्द से शुरू होती है? तो क्या बोलोगे? हम भारत के लोग। किससे शुरू होगी? We the people of India. किससे शुरू होगी? We the people of India. नहीं देख पा रहे हैं बच्चे, क्या कह रहे हैं? नहीं दिख रहे हैं? हैं? क्लियर दिख रहा है? चलो ऐसे ही रहने दो तो कोई बात नहीं। सीन टू पे मत लगाओ। अब दिख रहा है ये बताओ। अरे थोड़ी सी क्वालिटी बढ़ा लो यार, तुम गेम खेलने के चक्कर में नेट बजाते हो अपना, है? नहीं दिख रहा? और जूम कर लेते, कोई दिक्कत नहीं, ऐसे कर ले। अब तो दिख रहा होगा, अब अंग्रेजी वालों को नहीं दिखेगा। अब देखो दिख रहा है? अब देखो, हम भारत के लोग, भारत को कुछ क्वेश्चन पूछूँगा मैं आपसे अभी तुरंत, और अगर नहीं बताते हो तो इसका मतलब बहुत ध्यान से नहीं पढ़ रहे थे। भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, तो मैंने अभी बताया था संप्रभु की बात की गई है, समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को, समस्त नागरिकों को, देखो अभी तीनों को समझ में आएगा, अंग्रेजी वालों को भी थोड़ा छोटा कर लें तो बच्चे ध्यान से देखना, बस थोड़ी सी क्वालिटी बढ़ा लो भाई, मजा आ जाएगा फिर, बस थोड़ी सी। तो क्या बोला? सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय। तो एक तो क्वेश्चन पूछता है आपसे, अभी सीपीओ प्रीलिम्स में क्वेश्चन पूछा गया, भारत की प्रस्तावना में, जो संविधान की प्रस्तावना है उसमें कितने प्रकार के जस्टिस की बात की गई है? कितने प्रकार के जस्टिस की बात की गई है? बोले कितने प्रकार के जस्टिस की बात की गई है? तीन तरह के जस्टिस हैं। चलो आवाज तो आ रही होगी मेरी। कितने तरह के जस्टिस की बात की गई है? तीन तरह के जस्टिस की बात की गई है। कौन कौन से? सोशल, इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल, तीन जस्टिस हैं। मैं पूछूँ स्वतंत्रता कितनी बताई गई है प्रस्तावना में? कभी भी पूछूँगा आपसे न्याय कितने? तीन। मैं आपसे पूछूँ स्वतंत्रता कितनी बताई गई है तो आप कहेंगे स्वतंत्रता बताई गई है भैया पाँच, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म, उपासना। क्या बोलोगे? लिबर्टी बताई गई है thought, expression, belief, faith and worship. तो कभी नाम नहीं पूछता तो क्वेश्चन कैसे दे सकता है? क्वेश्चन देगा आपको, चार ऑप्शन देगा, बोलेगा प्रस्तावना में किस प्रकार के न्याय की बात नहीं की गई है, तो आप कहेंगे सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक की तो की गई है, जो चौथा वही उत्तर हो जाएगा हमारा। ठीक है, वही क्या हो जाएगा हमारा अंतिम हो जाएगा। आगे आएँगे, समता कितने प्रकार की बताई गई है, समानता कितने प्रकार की बताई गई है, बोलेंगे भाई।
चलो भाई, क्या बोलेंगे? प्रतिष्ठा और अवसर की समता। तो समानता कितनी बताई गई है? दो। तो क्या बोलोगे? इक्वलिटी दो बताई गई है, लिबर्टी आपका पाँच बताई गई है, जस्टिस कितनी तरह के बताए गए हैं? जस्टिस तीन तरह के बताए गए हैं। कितनी तरह के? जस्टिस तीन तरह के बताए गए हैं। और उन सब में व्यक्ति की गरिमा, राष्ट्र की एकता और अखंडता को अखंडता को बच्चे, क्या अखंडता शब्द है इसमें? बिल्कुल है जी। सुनिश्चित करने वाली बंधुता को बढ़ाने के लिए कब इसको स्वीकार किया गया? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। ठीक है ठीक है 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। कोई दिक्कत इस बात में? कोई परेशानी? आगे आएँगे। क्या हो गया बच्चे का दिखाए? अंतिम बैठक, मैंने कुछ गलत लिख दिया क्या अंतिम बैठक में? अंतिम बैठक क्वेश्चन बारह देखो जी। पहली बैठक नौ दिसंबर, दूसरी बैठक ग्यारह दिसंबर। ओ हो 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 बच्चे इसको एडिट करेंगे, ये चौबीस नवंबर कहाँ से माइंड में आ गया? क्या बोलेंगे इसको? अंतिम बैठक आपका 24 जनवरी 1950 होगा। 24 जनवरी 1950 को हुई अंतिम बैठक। एकदम से ठीक है। क्या बोलेंगे? ट्वेंटी फोर्थ ऑफ़ नवंबर, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हमने स्वीकार किया। ये ठीक कर लेना, आगे आएँगे नेक्स्ट, अभी हमने शब्द पढ़े स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व के सिद्धांतों को। बात समझ में आई? प्रस्तावना की बात समझ में आई? कितने तरह के न्याय की बात की गई है? तो हम क्या बोलेंगे? तीन न्याय की। हम बात करेंगे अगर स्वतंत्रता कितने प्रकार की? पाँच प्रकार की। हमसे अगर पूछे बच्चे कि कितने प्रकार की समता की बात की गई है तो दो प्रकार की। ये हमको याद रखना है हमेशा। आगे आएँगे। स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व के लिए सिद्धांतों को किस देश के संविधान से अपनाया गया था? तो ये कहाँ से? फ्रांस की क्रांति से हमने लिए हैं। क्या बोलोगे? फ्रांस की क्रांति से। यूनाइटेड किंगडम से बच्चे हमने क्या लिया है? जो हमारे यहाँ संसद की प्रणाली है, यानी कभी पूछ लेना लोकसभा, राज्यसभा, प्रधानमंत्री, तो संसद का जितना भी सिस्टम है, पार्लियामेंट्री सिस्टम जितना भी है, आपसे पूछे सिंगल सिटीजनशिप, एकल नागरिकता का सिद्धांत हमने कहाँ से लिया है? सिंगल, हमारे यहाँ किस प्रकार की नागरिकता है? एकल नागरिकता। कहाँ से लिए हमने? यूनाइटेड किंगडम से लिए। अच्छा, आयरलैंड से हमने क्या क्या लिया है बच्चे? आयरलैंड से हमने लिए हैं आपका डीपीएसपी। डीपीएसपी बोले तो directive principles of state and policy. क्या बोलेंगे हम इनको? नीति निदेशक तत्व राज्य के, राज्य के नीति निदेशक तत्व डीपीएसपी कहाँ से? आयरलैंड से हमने लिए हैं। और राज्यसभा में, मुझे बताना बच्चे अगर नहीं जानते हैं तो जानेंगे, राज्यसभा में बारह व्यक्तियों का नामांकन ये कौन करता है?
बारह व्यक्तियों का नामांकन, क्योंकि राज्यसभा में मैक्सिमम सीटें कितनी है? 250 और उनमें से 12 लोग क्या होते हैं? नॉमिनेट करते हैं। कौन करेंगे? नॉमिनेट करेंगे आपका भैया जी। कौन? राष्ट्रपति। तो ये हमने कहाँ से लिया? आयरलैंड से लिया है। तीसरी चीज, राष्ट्रपति का जो चुनाव होगा, जो प्रेसिडेंट का इलेक्शन होगा, राष्ट्रपति चुनाव प्रणाली हमने कहाँ से ली है? ये हमने बच्चे आयरलैंड से ली है, आयरलैंड से ली है, ठीक है। अब इसमें और इंपॉर्टेंट आते हैं, मौलिक अधिकार हमने कहाँ से लिए हैं? जो फंडामेंटल राइट्स हैं, फंडामेंटल राइट्स हमने बच्चे किस कंट्री से लिए हैं? भाई भारतीय संविधान जो है वो उधार का थैला है, ठीक है। तो जो फंडामेंटल राइट्स हमने कहाँ से लिए हैं? अपने अधिकार की बात दुनिया में कौन करता है? अमेरिका। हमारा देश कौन है जो अपना कर्तव्य निभाता है? मौलिक कर्तव्य हमने कहाँ से लिए हैं? जिनको हम फंडामेंटल ड्यूटीज बोलते हैं। फंडामेंटल ड्यूटीज हमने कहाँ से लिए हैं? तो रूस मत बोलना, क्या बोलेंगे भैया? उस समय रूस हुआ करता था सोवियत संघ, यूएसएसआर, और यूएसएसआर विकल्प में ना मिले, रूस मिले तो रूस ही चुनेंगे, ठीक है। तो मौलिक अधिकार, मौलिक कर्तव्य आपके, और मौलिक अधिकार, मौलिक कर्तव्य यूएसए से हो गया। अच्छा, इसमें हम आपका ले सकते हैं एक, हाँ, संविधान संशोधन की प्रक्रिया हमने कहाँ से ली है? संविधान संशोधन जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है, ये हमने कहाँ से? तो हम कहेंगे भैया दक्षिण अफ्रीका। बच्चे ये चीजें मैं आपको दोबारा प्रोवाइड नहीं करूंगा, दोबारा नहीं बताऊंगा, ये आपको बतानी होंगी तो, ठीक है। और मैं पूछूं कॉन्क्यूरेंट लिस्ट, कॉन्क्यूरेंट लिस्ट जिसको हम समवर्ती सूची कहते हैं, या मैं बोलूं जॉइंट मीटिंग के बारे में जो आपका संयुक्त बैठक होगी, आप जानेंगे धीरे धीरे आर्टिकल 108 के अनुसार होती है संयुक्त बैठक। ये कहां से लिया है हमने? ये हमने लिए हैं दोनों के दोनों ऑस्ट्रेलिया से। कहां से बच्चे? ऑस्ट्रेलिया से हमने इनको लिया है, ठीक है। कभी भी गलत नहीं करेंगे। कॉन्क्यूरेंट लिस्ट और जॉइंट पार्लियामेंट्री आपका मीटिंग होती है, संयुक्त संसदीय जो बैठक होती है, वो हमने कहाँ से लिए? ऑस्ट्रेलिया से। एक बच्चा कह रहा सर जी उधार का थैला नहीं है। अच्छा, तुम्हारे कहने से नहीं है। <laughs> चलो आगे आएंगे, आगे आएंगे, क्या बोलेंगे? निम्नलिखित में से कौन संविधान सभा के सचिव थे? बहुत बढ़िया, एक बच्चे ने बोला सर जी बस करो अब मुझे कहीं जाना है। चलो तो भाई हम सब क्लास बंद करके अब इनके साथ चलते हैं जहां ये जा रहे हैं। तो आप बता दिया करो, जैसे क्लास शुरू हो आप तुरंत भी बता देंगे ना, एक दो मिनट बाद भी आपको कभी काम होगा तो हम ऐसे ही क्लास को शुरू कर लिया करेंगे, और जैसे आपको कुछ काम होगा तो बंद कर दिया करेंगे, तो तुम बता दिया करो हमेशा।
हमारा और तुम्हारा प्यार इतना है कि हम तुम्हारे अकॉर्डिंग क्लास चला सकते हैं। <laughs> निम्नलिखित में से कौन संविधान सभा के सचिव थे? राजेंद्र प्रसाद बच्चे मैंने आपको बताया कि ये पहले अस्थायी अध्यक्ष हैं। एच वी आयंगर, क्या बोलोगे? एच वी आर अयंगर, ये बच्चे संविधान सभा के सेक्रेटरी थे। हुसैन इमाम एक सदस्य थे बिहार से। एच सी मुखर्जी, ये कौन थे? आपका, ये आपका उपाध्यक्ष थे, उपाध्यक्ष, ठीक है, एच सी मुखर्जी। अच्छा, संवैधानिक सलाहकार कौन थे? संवैधानिक सलाहकार कौन थे? संवैधानिक सलाहकार कौन थे? आज बच्चे मैंने आपको कई पद बताए हैं, इसके सारे आपको नेक्स्ट क्लास में पता होने चाहिए। कौन? Benegal Narasimha Rao, B N Rao थे, B N Rao. Okay, next. 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अपनाए गए भारत के संविधान में एक प्रस्तावना, तीन सौ पचानवे लेख। और कभी भी बच्चे कहते हैं भैया आज तो 448 अनुच्छेद हो गए, कुछ बच्चे कहते हैं भैया आज तो 470 अनुच्छेद हो गए। मैं ऐसे कहूँगा कि अनुच्छेदों की संख्या में भाग ऐड होते हैं, ठीक है, जैसे किसी अनुच्छेद में भाग जुड़ जाते हैं, मुख्य अनुच्छेदों की संख्या हमेशा कितनी रहेगी? तीन सौ पचानवे। इसी बार इसी से रिलेटेड क्वेश्चन एसएससी जीडी में पूछा गया कि कुल अनुच्छेदों की संख्या कितनी है। एसएससी ने उत्तर माना है कितना आपका तीन सौ पचानवे। अनुसूची कितनी थी? आठ अनुसूची थी। और वर्तमान में कितनी अनुसूची हैं बच्चे? वर्तमान में कितनी शेड्यूल हैं? वर्तमान में कितनी शेड्यूल्स हैं? तो वर्तमान में है बारह। ये बेसिक चीज हुई, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। आगे मेट्टूर बाँध निम्नलिखित में से किस नदी पर है? बाँध से बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं। मेट्टूर बाँध, बाँध मतलब पानी को रोक करके फिर बहाना ताकि बिजली का निर्माण किया जा सके। कावेरी नदी पर, कृष्णा नदी पर, वैगई रिवर पर है ये डैम, या फिर पेरियार पर है, या फिर पेरियार पर है। तो क्या बोलेंगे भैया? मेट्टूर बाँध भाई साहब कहां पर है? कावेरी नदी पर है, ठीक है, कावेरी नदी पर। कहां पर है? तमिलनाडु में। कहां पर है? तमिलनाडु में है, ठीक है। अच्छा, कृष्णा बाँध कहां पर है? ये आपका कृष्णा बाँध, सॉरी कृष्णा बाँध बोलो, कृष्णा नदी, कृष्णा नदी पर कौन सा बाँध है? तो क्या बोलेंगे? नागार्जुन सागर, नागार्जुन सागर बाँध है। कौन सा? नागार्जुन सागर बाँध, नागार्जुन सागर डैम है। बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चे। कौन से राज्यों में पड़ता है? आंध्र प्रदेश और तेलंगाना, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में पड़ता है, ठीक है।
वैगई नदी पर कौन सा बाँध है? वैगई नदी पर हम कह सकते हैं बच्चे, वैगई बाँध ही है। वैगई बाँध ही किस नदी पर है? ये आपका वैगई नदी पर है। पूछे कहाँ पर पड़ता है? तमिलनाडु में पड़ता है। पेरियार बाँध अभी मैंने आपको बताया था, अब तुमसे उत्तर चाहता हूँ मैं। अगर फोकस बना हुआ था तो आप बताएँगे परे रहना यारी से। तो पेरियार बाँध किस राज्य में है? पेरियार मैंने आपको टाइगर रिजर्व भी बताया, तो बोल दो, अब उत्तर आ जाना चाहिए भाई। केरल, केरल, गजब, शाबाशी, तुम्हारे कंधे मैं इतनी दूर से कैसे थपथपाऊं। तो बच्चे ये केरल में है, ठीक है, और केरल के साथ में तमिलनाडु के बॉर्डर पर है, और इसी को हम बोलते हैं मुल्ला पेरियार बाँध। क्या बोलते हैं? मुल्ला पेरियार बाँध इसी को कहा जाता है, मुल्ला पेरियार बाँध, ठीक है। अच्छा, अब तुम मुझे बताओ भारत का सबसे लंबा बाँध कौन सा है? भारत का सबसे लंबा बाँध, भारत का सबसे लंबा बाँध कौन सा है? ठीक है, लॉन्गेस्ट डैम ऑफ इंडिया। तो क्या आंसर आएगा? हीराकुंड। हीराकुंड है। कौन सी रिवर पर है? महानदी पर है। महानदी पर कौन से स्टेट में है? तो ओडिशा में है। कहां पर है बच्चे? ओडिशा में है। अगर मैं आपसे पूछ लूं भारत का सबसे ऊंचा बाँध कौन सा है? भारत का सबसे ऊंचा highest dam of India, Bharat का सबसे ऊंचा बाँध कौन सा है? तो क्या आंसर आएगा बच्चे? सबसे ऊंचा बाँध टिहरी बाँध है। और भाखड़ा नांगल मत लिख देना, नहीं तो पिटाई करूंगा तुम्हारी, फिर फिर पिटाई हो जाएगी। टिहरी बाँध भागीरथी पर है। कौन सी रिवर पर है? भागीरथी रिवर पर है। और कहां पर स्थित है? उत्तराखंड में है, उत्तराखंड में। अच्छा भैया, भाखड़ा नांगल नहीं लिखना? नहीं, भाखड़ा नांगल कब लिखना है? भाखड़ा नांगल लिखना है जब पूछे भारत का सबसे ऊंचा गुरुत्वीय बाँध। क्या पूछे? द, क्या पूछ ले? The highest gravitational dam, the highest gravitational dam. जब बच्चे पूछे सबसे ऊंचा, भारत का सबसे ऊंचा गुरुत्वीय बाँध कौन सा? ग्रेविटेशनल, ग्रेविटेशनल डैम पूछे, तब हम आंसर देंगे क्या आपका भाखड़ा बाँध। कौन सा? भाखड़ा बाँध। और ये कहां पर है? सतलुज रिवर पर है, सतलुज रिवर पर, पंजाब की सीमाओं पर। पीबी बोले तो पंजाब। कोई दिक्कत? ये हमेशा आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट है जी।
कोलेरू झील निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? कोलेरू झील तमिलनाडु में है, कोलेरू आंध्र प्रदेश, कर्नाटक या फिर केरल में है। तो कोलेरू झील क्या कहेंगे भैया? बोलेंगे भी, क्या आंसर आएगा सबका? आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश सबका उत्तर। तुम पहले से ही होशियार हो क्या, है? <laughs> अच्छी बात है। ऐसी तो देखो अभी आपको क्या लगेगा कि भैया ये तो हम जानते हैं, तो अभी क्या है हमको उन बच्चों का भी, ये आपकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है जो अच्छे बच्चे हैं पढ़ाई में, कि हम उन बच्चों को भी पुश करते हुए चलें जो अभी तैयार नहीं है। तभी तो मजा आ गया रण क्षेत्र में जब सब कंपटीशन के लिए तैयार हो। अकेले दौड़ में क्या भागना है, मजा तो तब आएगा ना जब आप रिप्लेस करोगे किसी धावक को। चलो भाई, कोलेरू, तो कोलेरू बच्चे कहाँ की है? आंध्र प्रदेश की है। तमिलनाडु की बोले तो तमिलनाडु की याद रख लेना एक पुलीकट झील। कौन सी झील? पुलीकट झील कहाँ पर है? तमिलनाडु में है। कर्नाटक की बहुत अच्छी है आपका लिंगम बुद्धि, क्या बोलोगे? लिंगम बुद्धि झील कहाँ पर स्थित है? केरल की क्या बोलोगे? केरल की जी बेमबांध झील भैया एक बार में याद करेंगे, दोबारा कभी नहीं बताऊंगा, फिर आपसे उम्मीद करूंगा कि आपने रिवीजन किया होगा। फिर बेसिक क्वेश्चन की बात करते हैं, क्या खारे पानी की सबसे बड़ी झील, खारे पानी की, खारे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? बताएं भैया, खारे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो क्या आंसर आएगा हमारा? चिल्का। क्या बोलेंगे? चिल्का। और सबसे बड़ी झील भी है ये भारत की, क्या बोलोगे? सबसे बड़ी झील भी ये भारत की है। ओडिशा बोलेंगे, ओडिशा की चिल्का झील। याद रख लेना, चिल्का झील 1981 में बच्चे, क्या बोलोगे? 1981 में पहली वेटलैंड बनी। वेटलैंड क्या होता है भैया? ये वेटलैंड का मतलब होता है बच्चे आपका पहला आर्द्र भूमि स्थल। रामसर साइट में आपको पढ़ाऊंगा तो उसमें मैं आपको बताऊंगा कि पहली रामसर साइट, तो पहली वेटलैंड बोलें या पहला आर्द्र भूमि स्थल कौन सा है आपका, पहला आर्द्र भूमि स्थल या बोलूं पहली रामसर साइट। रामसर साइट के बारे में मैं आपको बताऊंगा कि रामसर एक सम्मेलन हुआ था 1971 में, उसके अनुसार आर्द्र भूमि को बचाना था, तो पहली वेटलैंड बन गई। अच्छा, मीठे पानी की भी बताओ फिर, मीठे पानी की सबसे बड़ी झील, मीठे पानी की सबसे बड़ी झील, सबसे बड़ी झील, ठीक है। ये ऐसे क्वेश्चन है जो मैं ये चाहता हूं कि मेरी क्लास कभी ना चूके, क्योंकि हमको एक लेवल पे पहुंचना है धीरे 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 तैयार होके, और सत्तर क्लासेस बहुत होती हैं, बहुत।
वुलर झील जम्मू एंड कश्मीर की। कोई दिक्कत जी? आगे आएँगे। लिपुलेख दर्रा किस राज्य में स्थित है? लिपुलेख पास। दर्रा क्या होता है? पहाड़ों के बीच में एक ऐसा रास्ता जो दो जगह को जोड़ता है, दो जगह को जोड़ने का काम करता है। ठीक है, क्या कहेंगे? उत्तराखंड में है जी, सिक्किम में है जी, हिमाचल में है, या फिर जम्मू एंड कश्मीर में है? तो क्या कहेंगे? लिपुलेख उत्तराखंड में है। माना और नीति कहाँ पर है? माना और नीति कहाँ पर है? ठीक है, उत्तराखंड में। सिक्किम में बच्चे कोई दर्रा है? हाँ जी, नाथुला दर्रा अभी हम याद करेंगे। नाथुला पास या नाथुला दर्रा कहाँ पर है? सिक्किम में है। हिमाचल प्रदेश में क्या बोलेंगे? रोहतांग। रोहतांग पास कहाँ पर है हमारा? ये हिमाचल प्रदेश में है। जम्मू एंड कश्मीर की बात करेंगे तो यहाँ पर है आपका जोजिला पास। जोजिला दर्रा कहाँ पर है? ये जम्मू और कश्मीर में है। ठीक है, जम्मू और कश्मीर में। अभी जस्ट दर्रों की स्थिति जाने, एक बार सीन टू पे दिखाएँगे। बच्चे ये देख पा रहे हैं क्या? सीन टू पे ये देख पाएँगे आप दर्रे? एक बार बोले। आज हम सिर्फ उत्तर भारत के, उत्तर भारत के दर्रे बात करेंगे, एक दिन फिर दक्षिण के बात करेंगे। देख पा रहे हैं? देखो जी, अभी मैंने जो दर्रे आपको बताए बच्चे, एक तो मैंने बताया लिपुलेख, ये क्या है हमारा? ये उत्तराखंड है। ये क्या है? ये उत्तराखंड है। और उत्तराखंड में एक तो लिपुलेख मैंने आपको बताया, एक नीति पास मैंने आपको बताया और एक माना पास बताया। तीनों कैसे हैं? लाइन से हैं। ठीक है, फिर बच्चे कह रहे हैं नहीं दिख रहा है। 360 पे करके देखो यार एक बार क्वालिटी अपनी, कैसे नहीं दिखेगा भैया। पानी पी लो, डेढ़ घंटा हो गया बेटा, पानी अब तब पीऊंगा जब तुम्हारा सिलेक्शन हो जाएगा। अरे ये लो, हो गया तुम्हारा सिलेक्शन, मतलब आश्वस्त हो जाओ सिलेक्शन के लिए, don't worry. ये क्या है भैया? ये हिमाचल का है। हिमाचल में आता है आपका सिपकिला और बारालाचा। बारालाचा नहीं दिख रहा? चलो सुन तो रहे होगे, नहीं सुनाई भी नहीं दे रहा, अब भी नहीं दिख रहा, अब भी नहीं दिखे तो भाई फिर तो मैं ये समझूँगा तुम पर फोन चलाना भी नहीं आता है। फोन चलाना तो समझ सकता हूं, तुम पर आता होगा या नहीं? है भाई पगलू हो, फोन भी तो जानते हो चलाना नहीं। अब दिख गया, ठीक है। देखो रोहतांग मैंने आपको बताया है ब्लू कलर में, रोहतांग, सिपकिला, बारालाचा, ये कहाँ के हैं? तीन आपका हिमाचल के हैं। फिर हम आते हैं कश्मीर पर, बनिहाल, जोजिला कहाँ के? कश्मीर के। और ये तो अब कहाँ हो गए? कराकोरम, बुर्जिल, ये लद्दाख के हो गए। ये देखो सिक्किम के, सिक्किम के क्या है? नाथुला और जैलेपला। लाका मतलब दर्रा ही होता है, लाका मतलब होता है पास, दर्रा।
और ये देखो, ये कहाँ के हैं आपका? क्या बोलेंगे? ये भैया, ये तो अलग है कहीं। हाँ ये अरुणाचल प्रदेश के हैं। बोमडिला, यांगयाप और दीफू, सिर्फ़ इतने याद करो आज, ठीक है? क्या बोलोगे? यहाँ से ये तीन चार स्टेट के याद रखेंगे। माना, नीति, लिपुलेख, रोहतांग, बारालाचा, सिपकिला, ये कहाँ के हैं? ये हिमाचल प्रदेश के हैं। नाथुला और जेलेपला, ये कहाँ के हैं? ये सिक्किम के हैं। बच्चे, आपको हर स्टूडेंट को नक्शे का ज्ञान होना चाहिए। एटलीस्ट आपको ये पता होना चाहिए भारत का कौन सा राज्य कहाँ स्थित है। बोमडिला, यांगयाप और दीफू, ये कहाँ पर है? अरुणाचल प्रदेश में है। चलो बार बार हम इस मैप को आपके सामने लेके आते रहेंगे और ये मैप एक दिन आपकी आँखों में बस जाएगा। नैनों में बसिया जैसे नैन ये तेरे, ऐसा हो जाएगा मैं तेरे मस्त मस्त दो नैन मेरे दिल का ले गए। डैश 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 खालिस्तान, ये आप भरेंगे, क्या आएगा इसमें? आ गया हो। वार्षिक वित्तीय विवरण का दूसरा नाम क्या है? किसको कहते हैं हम वार्षिक वित्तीय विवरण? तो हम कहेंगे भैया जी वो बजट को कहते हैं। किसको कहेंगे? बजट को कहते हैं, बजट को। बजट कब आता है? याद रख लेना, एक फरवरी को पेश होता है। एक फरवरी को बजट पेश होता है। जस्ट कॉमन चीजें। अच्छा, कल कॉमन चीजें नहीं होंगी। <laughs> बजट का क्वेश्चन आएगा तो फिर एडवांस चलेगा, ठीक है। अच्छा, मीठे पानी की सबसे बड़ी झील सुपीरियर है। अच्छा, नहीं बच्चे, हम भारत की झीलों की बात कर रहे थे उस टाइम। आपका भी कहना ठीक है, मीठे पानी की सबसे बड़ी झील सुपीरियर है, लेकिन हम वहाँ भारत की झीलों की बात कर रहे हैं, ठीक है, सही कह रहे हो। <laughs> एक फरवरी को पेश। आर्टिकल कौन से में आएगा? आर्टिकल 112 में आएगा। दिखा दिया करो भाई बच्चों के कमेंट, ठीक है। आर्टिकल 112 में। धन विधेयक किसमें आता है? आर्टिकल 110 में आता है। वित्त विधेयक किसमें आएगा? आर्टिकल 117 में आएगा। आर्टिकल 117 में आएगा। धन विधेयक हो गया आपका। अच्छा, अब मुझे बताओ भारत का पहला बजट कब आया? भारत का, या ऐसे बोलेंगे, भारत नहीं बोलते, ऐसे बोलते, स्वतंत्र भारत का पहला बजट। स्वतंत्र भारत का पहला बजट कब आया? स्वतंत्र भारत का पहला बजट कब आया था और किसके द्वारा लाया गया था? तो क्या बोलोगे? 26 नवंबर 1947 को आया। कौन लाने वाले थे भैया? षणमुख सेट्टी। क्या बोलोगे? पणमुख नहीं लिख लेना, षणमुख, षणमुख सेट्टी जी के द्वारा इसको लाया गया, ठीक है। इसको थोड़ा पतला कर लेते हैं। षणमुख सेट्टी। ऐसे ही पूछता है आपसे गणतंत्र भारत का पहला बजट, यानी कि जब भारत बच्चे रिपब्लिक हो गया तो गणतंत्र भारत का पहला बजट गणतंत्र तो जानते होगे भारत कब हुआ? 26 जनवरी 1950। उसके बाद गणतंत्र भारत का पहला बजट किसने पेश किया? तो पहला बजट किसने पेश किया था जी? भाई साहब जॉन मथाई ने किया था। किसने किया था? जॉन मथाई ने जी पेश किया था आपका, ये आपको पता होना चाहिए। गणराज्य का पहला बजट ये आया था हमारा 28 फरवरी 1950 को, यानी 26 जनवरी के, सॉरी 26 जनवरी के बाद में आया था। 28 फरवरी 1950 को ये आया था। ऐसे ही पूछे पहला बजट कब आया भारत का, सिर्फ ऐसे पूछ ले भारत का पहला बजट कब आया था, तो पहला बजट आया था 1860 में। कौन था आपका? कैनिंग। कैनिंग भारत का कौन था? वायसराय था। अठारह सौ अट्ठारह के अठारह अठारह क्या बोलते हैं उसको, अठारह सौ अट्ठावन के अधिनियम से बन गया था कैनिंग। 1860 में किसके द्वारा लाया गया था? वुडरो विल्सन था एक, वुडरो विल्सन के द्वारा, वुडरो विल्सन के द्वारा इसको लाया गया। किसके टाइम पे आया था? कैनिंग के टाइम पे आया था। अब तुम मुझे बताओ बजट पेश करने वाली पहली महिला कौन है? बजट पेश करने वाली, तो बजट तो भैया वित्त मंत्री पेश करती हैं। बजट पेश करने वाली, करने वाली पहली महिला कौन है? भारत में बजट पेश करने वाली पहली महिला, तो क्या आंसर आएगा? निर्मला देवी सीतारमण? नहीं जी, आंसर क्या देंगे भैया? इंदिरा गांधी। क्योंकि जब ये प्रधानमंत्री थी ना बच्चे इंदिरा गांधी 1970 में, तो इन्होंने फाइनेंस मिनिस्ट्री को भी अपने पास में रख लिया था, इन्होंने वित्त मंत्रालय को भी अपने पास में रख लिया था। तो वित्त मंत्रालय इनके पास, तो वित्त मंत्री ये, और वित्त मंत्री ये तो बजट तो पेश करेंगी ही। ठीक है, आगे आएंगे जी। भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई के, चलो भाई अभी तो बफ नहीं है, इंटरनेट वापस आ चुका है, इंटरनेट कहीं घूमने चला गया था। एक बार थम्स अप करके बताएंगे, इंटरनेट जो घूमने चला गया था क्या वापस आ चुका है? अभी इंटरनेट कहीं गेड़े मारने चला गया था, आ गया वापस? ठीक है, आएंगे बच्चे, ध्यान देंगे। तो आरबीआई के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं? आरबीआई बैंकर का बैंक, बैंकों का बैंक कौन है? आरबीआई है। आरबीआई केंद्र सरकार के लिए वार्षिक बजट तैयार करेगा क्या? नहीं जी, वार्षिक बजट कौन तैयार करेगा? फाइनेंस मिनिस्ट्री तैयार करती है, वित्त मंत्रालय तैयार करेगा ना भैया। आरबीआई बजट थोड़ी तैयार करेगा। आरबीआई सरकार का बैंकर है? हाँ जी। आरबीआई देश के विभिन्न मुद्रा भंडार का संरक्षक है? हाँ जी, बिल्कुल है। अच्छा, अब आरबीआई से बेसिक क्वेश्चन जाने। आरबीआई एक्ट कब आया? ये आपका रिवीजन है छोटी चीजों का। बोलो, जो नहीं जानते उनके लिए शुरुआत है। बोलेंगे भैया आरबीआई एक्ट कब आया? 1934 में आया। आपसे पूछे आरबीआई की स्थापना कब हुई? आरबीआई को बच्चे स्टैब्लिश कब किया गया? तो आप कहेंगे 1935 में किया गया भैया। मैं आपसे पूछूँ, आरबीआई को नेशनलाइज कब किया गया? आरबीआई का राष्ट्रीयकरण कब हुआ? आरबीआई का राष्ट्रीयकरण कब हुआ? 1949 में हुआ, उन्नीस सौ उनचास में हुआ, ठीक है? अच्छा अब सुनो तो ये भी पूछता है, जब आरबीआई की स्थापना हुई तो गवर्नर कौन था? पहले गवर्नर कौन है आरबीआई के? तो ऑसबोर्न स्मिथ है। कौन है जी? ऑसबोर्न स्मिथ है। ऑसबोर्न स्मिथ है। और आरबीआई आरबीआई जब भारत स्वतंत्र हो गया तो पूछे गवर्नर कौन है उस टाइम पे? स्वतंत्र भारत के आरबीआई के पहले गवर्नर तो षणमुख सेट्टी हैं। कौन है? षणमुख सेट्टी हैं। ठीक है? अच्छा ऐसे पूछेगा, आरबीआई कितनी पूंजी के साथ शुरू हुआ था? इसके पास जो शुरुआती कैपिटल थी, शुरुआती जो कैपिटल थी वो कितनी थी? ठीक है, इनिशियल कैपिटल इसके पास कितनी थी? इसके पास शुरुआत में सिर्फ़ पाँच करोड़ रुपए थे। कितने? सिर्फ़ पाँच करोड़ रुपए थे। ठीक है, स्थापना बच्चे इसमें डेट भी याद रख लेना, कई बार डेट भी पूछ लेता है। एक अप्रैल 1935 है ये स्थापना। ठीक है, अच्छा आरबीआई का हेडक्वार्टर बताओ कहाँ है? हेडक्वार्टर बताएँगे। हेडक्वार्टर याद रख लेना बच्चे, पहले इसका कोलकाता बनाया गया था 1935 में। पहले क्या था? पहले कोलकाता 1935 से क्या था? सैंतीस तक, 1937 तक कोलकाता था। लेकिन हेडक्वार्टर 1937 से कौन सा हो गया? बदल करके मुंबई। आज भी बहुत पूछा जाता है कि आरबीआई का हेडक्वार्टर पहले क्या था। इसी क्लास में बच्चे हम जानेंगे आरबीआई के द्वारा जारी करने वाले नोट, नोट का इतिहास, आरबीआई क्या काम करता है, इसके लोगों में चिन्ह, और भी आरबीआई में कितने आपका जो इसकी मॉनेटरी पॉलिसी होती है, कितने मेंबर होते हैं, कितने बोर्ड मेंबर्स होते हैं। तो ये बेसिक चीज़ें उससे पहले तुमको जान लेनी। कोई दिक्कत, कोई परेशानी? तो क्या बोलेंगे, पहले था आपका कलकत्ता और फिर 1937 से क्या हो गया आपका बच्चे बदल करके मुंबई हो गया। ठीक है, याद रखेंगे इसको 1937 में। यूपीआई का विस्तार रूप क्या है? यूपीआई का पूरा नाम क्या है? चलो भाई आंसर करेंगे, बहुत बढ़िया। सीडी देशमुख, क्या सीडी देशमुख बोल रहे हैं पीछे? मैंने कुछ गलत बोल दिया क्या? आरबीआई एक्ट, बच्चे बता दिया करो, कभी हो सकता है कि ऐसे टंग स्लिप हो जाती है और कभी कई बार चीजें मिक्सअप हो जाती है। क्या बोल रहे हैं सीडी देशमुख, दिखाएँ एक बार। आरबीआई एक्ट 1934, आरबीआई स्थापना, गवर्नर ऑसबॉर्न स्मिथ, एकदम ठीक मैंने बोला है, क्या दिक्कत है भाई? आगे आएँगे। यूपीआई का विस्तार रूप क्या है?
भैया आप ऐसे ही खुश रहे। हाँ मैं ऐसे ही खुश हूँ। <laughs> तुम भी खुश रहो। अच्छा आर आर षणमुख शेट्टी बोल दिया मैंने, सॉरी। षणमुख शेट्टी पहला गणतंत्र का आपका बजट उन्होंने पेश किया। सी डी देशमुख भारत के पहले भारतीय गवर्नर हैं आरबीआई के, ठीक है। सी डी देशमुख होंगे भारत के पहले गवर्नर, ठीक है। षणमुख शेट्टी बोल दिया था, श्वेता सिंह कह रही है, ये गड़बड़ है। षणमुख शेट्टी नहीं, वो पहले कौन है आपका, वो आपका भारत गणतंत्र हुआ तो उस समय उन्होंने पेश किया है, क्या बोलोगे, जॉन मथाई ने। और स्वतंत्र भारत के पहले वित्त मंत्री जो जिन्होंने बजट पेश किया वो आर के षणमुख शेट्टी हैं। ठीक है, यूपीआई का विस्तार रूप क्या है, है ना, कभी भी, और इस तरह की गलती कभी मुझसे होती है, मतलब मैं कुछ बोल जाता हूँ ऐसे निकल जाता है, तो उसको आप ऐसे एरर समझो। मैं हमेशा कहता हूँ भैया मैं रोबोट नहीं हूँ, छोटी मोटी गलती की गुंजाइश है, लेकिन कभी गलती होगी तो हम उसको नेक्स्ट क्लास में सुधार देंगे। तो आप लोग बता देना हमेशा कभी भी कोई इशू हो ऐसा कुछ बताए, है ना। यूपीआई का विस्तार रूप क्या है, क्या बोलोगे, यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस होगा। यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस, एक तो ये आपको पता होना चाहिए। और याद रख लेना यूपीआई देश में कब से लागू हुआ, यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस कब से लागू हुआ देश में, तो क्या बोलेंगे, 11 अप्रैल 2016 से लागू हुआ। 11 अप्रैल 2016 से ये लागू हुआ है। ऐसे ही हमारे देश में एक चलता है वीपीए। वीपीए क्या होता है, वर्चुअल पेमेंट एड्रेस होता है। इसी के द्वारा आपके ट्रांसफर्स होते हैं। वर्चुअल पेमेंट एड्रेस, क्या बोलोगे, वर्चुअल पेमेंट एड्रेस होता है भैया जी, वर्चुअल पेमेंट एड्रेस होता है वीपीए। और आपसे कभी पूछे यूपीआई की जो स्थापना हुई ये किसके द्वारा किया गया, तो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है एनपीसीआई द्वारा, एनपीसीआई द्वारा। और एनपीसीआई बड़ा पूछा जाता है। कितने बच्चे हाथ ऊपर करके बताओ, ऐसा खड़े करके हाथ, कि भैया हम जानते हैं एनपीसीआई की स्थापना कब हुई या एनपीसीआई का पूरा नाम या हेडक्वार्टर। तो इसी के द्वारा आप चलाते हो ना ये पेटीएम, गूगल पे, ये सब कुछ कौन कंट्रोल करता है, NPCI, national national payment corporation of India, national payment cooperation, क्या बोलोगे, corporation of corporation of India. Most important full form है बच्चे। अभी देखो एमटीएस में बहुत फुल फॉर्म पूछी गई है। एनपीसीआई कब स्थापित हुआ ये, 2013 में इसकी स्थापना हुई, 2013 में इसकी स्थापना हुई। और हेडक्वार्टर पूछे एनपीसीआई का, तो हेडक्वार्टर आप बोलना कि भैया जी मुंबई होगा, मुंबई इसका हेडक्वार्टर होगा। एनपीसीआई, एनपीसीआई ही कंट्रोल करता है हमारा यूपीआई को, यानी कि यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस को। ठीक है जी, आगे आएंगे।
ऑस्टिगमेटिज्म को ठीक करने के लिए निम्नलिखित में से किस प्रकार के लेंस का इस्तेमाल किया जाता है? ऑस्टिगेटिज्म, इसमें क्या होता है, चीजें आपको तिरछी दिखने लग जाती हैं। कैसी दिखने लग जाती हैं चीजें आपको? तिरछी, मतलब सामने से जिनको आप पसंद करते हैं वो आ तो ऐसे रही हैं, लेकिन वो तुमको कैसे दिख रही हैं? ऐसे आती हुई। तो ऐसे आती हुई तो भैया आज के बाद गलत नहीं करेंगे, तो सिलेंड्रिकल लेंस लगा देते हैं। सिलेंड्रिकल का मतलब क्या है कि आपके यहाँ पर जो लेंस होगा उसको घुमा के लिखा देंगे, तो वो क्या कर देगा, जो आ रही हैं उनको ऐसे घुमा देगा, ठीक कर देगा एकदम से। तो इसको बोलते हैं सिलेंड्रिकल, यानी कि बेलनाकार लेंस। कौन सा लेंस होता है? बेलनाकार लेंस लगा देते हैं। अवतल लेंस किसके लिए, कॉनकेव लेंस किसके लिए लगाएँगे? तो अवतल लेंस लगाते हैं भैया किसके लिए? निकट दृष्टि दोष के लिए। किसके लिए लगाएँगे? निकट दृष्टि दोष। और निकट दृष्टि दोष के लिए लगाते हैं हम कॉनकेव लेंस, यानी इसको हम बोलते हैं मायोपिया। कौन सा होता है ये? मायोपिया कभी बोले तो हम कहेंगे अब लेंस लगेगा। अच्छा, उत्तल लेंस किसके लिए लगाएँगे? दूर दृष्टि दोष के लिए। और दूर दृष्टि दोष को हम क्या बोलते हैं? जिसको कॉन्वेक्स लेंस से दूर किया जाता है, इसको बोलते हैं हाइपरमेट्रोपिया। क्या बोलते हैं? हाइपर, हाइपरमेट्रोपिया बोलते हैं। देखो ये सब जानते होगे, निकट दृष्टि दोष उल्टा है, निकट की वस्तु तो साफ दिखेगी, दूर की नहीं दिखेगी। लेंस लगा दो अवतल। अवतल कौन सा वाला होता? बीच में से पतला, किनारों पर मोटा। उत्तल लेंस लगा दो, जब दूर दृष्टि दोष यानी दूर की तो वस्तु साफ दिखेगी और पास की वस्तु साफ नहीं लगेगी, बीच में से मोटा, किनारों पे पतला। तो बायफोकल क्यों लगा रहे हैं भैया? बायफोकल लगाते हैं जरा दृष्टि दोष के लिए। जब तुम बूढ़े हो जाओगे ना, है ना, जब तुम बैठे रहोगे दादी जी के पास में और जब तुम दादाजी बन जाओगे तो जरा दृष्टि दोष हो जाता है बुढ़ापे में। जरा बोलते हैं बुढ़ापे को, ओल्ड एज में। तो इसमें क्या होता है, दोनों दोष हो जाते हैं, निकट और दूर। तो दोनों ही लेंस लगेंगे फिर तो भैया, निकट वाला दूर वाला। यानी ये चश्मा देखा होगा तुमने, आधे चश्मे में क्या करते हैं आपका, आधे में लेंस देखे होंगे तुमने, बड़े बूढ़े ऐसे कर लेते हैं, नीचे को चश्मे लगा लेते हैं, ऊपर को कर लेते हैं, फिर नीचे को चश्मे कर लेते हैं। देखा आधा लेंस, तो उसमें आधे में ऐसा होता है और आधे में ऐसा। लेकिन मैं हमेशा ऑनलाइन के हर छात्रों को गाइड करता हूँ कि बच्चे आप अगर ऑनलाइन क्लासेस देखते हैं तो हमेशा अपनी आँखों का ख्याल रखें, ठीक है। जो बच्चे अफोर्डेबल हैं, जिनके पास पैसे होते हैं, तो वो आँख के लिए जीरो पावर का चश्मा लगा सकते हैं। जीरो पावर से मतलब जो यूवी रेस बचाए। जिनके पास अफोर्ड नहीं कर सकते, चश्मा नहीं ले सकते, ऐसे भी बहुत सारे बच्चे होंगे, वो सुबह को सलाइवा लगाया करो, मतलब जो हमारी लार होती है ना, इसको आँख में लगाया करो सुबह एकदम बासी, लेकिन रात को कुल्ला करके सोना। रात की मिर्च पता चली फिर कुछ और हो जाएगा, ऐसा नहीं। कुल्ला करके सो, सुबह सलाइवा लगाओ आँख में अच्छे से अंदर की तरफ, आँखें पूरी ज़िंदगी एकदम से सुरक्षित रहेंगी। जिनके चश्मा भी है ना, दिल्ली पुलिस जाने का सोच रहे हो, चश्मा हट जाएगा, याद रख लेना, बहुत अच्छी चीज़ है वो। उसका अपना कॉन्सेप्ट है, मतलब वो एसिडिक में क्या बोलते हैं उसको, लार सुबह के टाइम की जो लार है वो एसिडिक नहीं होती, वो बेस हो जाती है, क्षार बन जाती है। तो क्षार अप्लाई करोगे आँखों में, आँख एसिडिक होती हैं, अम्लीय होती हैं, तो वो आँख उससे क्या होता है, अम्ल और क्षार जब मिलते हैं तो उदासीनीकरण होता है, तो आँख अच्छी हो जाएगी ना, याद रखें। नेक्स्ट, ध्वनि के माध्यम से यात्रा नहीं कर सकती। ध्वनि कहाँ नहीं चल सकती? मिट्टी में सुनाई देगी, सुनाई देगी। पानी में, अच्छा पानी में भी आवाज चली जाती है क्या भैया? हाँ जी। आग में भी बिल्कुल जाएगी, जब तो आती है अंदर से आवाज, बचाओ बचाओ। है, देखा नहीं है तुमने? अक्षय कुमार अंदर जाता है उसमें, वेलकम है कौन सी कैटरीना कैफ को लेने को, लेकिन कैटरीना कैफ अंदर से लेकर आती है अक्षय कुमार को फिर। <laughs> चलो ध्वनि के माध्यम तो निर्वात, निर्वात का मतलब होता है वैक्यूम, जहाँ वायु नहीं होती वहाँ ध्वनि, यानी ध्वनि को हमेशा कोई मीडियम चाहिए, हमेशा कोई माध्यम चाहिए ध्वनि को। ध्वनि की गति कितनी होती है बच्चे बताएँगे? ध्वनि की चाल कितनी होती है? तो स्पीड होती है इसकी 332 मीटर पर सेकंड। किसने बताया था ये? एक वैज्ञानिक है लाप्लाक्स। कौन है? लाप्लाक्स ने इसको बताया है। किसने बताया? लाप्लाक्स ने इसको बताया है। अच्छा, जो ध्वनि है, साउंड है, ध्वनि का कान पर प्रभाव कितनी देर तक रहेगा? मतलब कोई चीज आपने सुनी, वो कितनी देर तक इफेक्ट करता है कान को, तो इफेक्ट ऑन ईयर कब तक रहेगा? तो आप कहेंगे एक बटे दस सेकंड रहेगा जी, यानी कि जीरो पॉइंट वन सेकंड बना रहता है। जीरो पॉइंट वन सेकंड ध्वनि का कान पर प्रभाव होगा। अगले क्वेश्चन पूछे जाते हैं ध्वनि की गति से। ध्वनि की गति तो याद रख लेना, ध्वनि की गति ठोस में, ठोस में आपको पता होनी चाहिए, द्रव में आपको पता होनी चाहिए, गैस में। पूछेगा ध्वनि की, साउंड की स्पीड ठोस में सबसे ज्यादा किसमें होती है, मतलब कौन सा वो सॉलिड है जिसमें ध्वनि सबसे तेज जाएगी? तो सबसे तेज जाती है बच्चे एल्यूमिनियम में। एल्यूमिनियम के बाद में आपका क्या आएगा? निकिल आएगा, एन आई सी एच लिख लेना। निकिल के बाद में अगर हम बात करें तो फिर स्टील जाएगा। कौन सा? स्टील। एल्यूमिनियम की अगर हम बात करते हैं तो इसमें 6420 मीटर पर सेकंड होती है स्पीड। अगर निकिल की बात करते हैं इसमें 6040 होती है। स्टील में 5960 मीटर प्रति सेकंड होती है। द्रव में सबसे तेज किसमें होती है? ग्रुप डी में कितने क्वेश्चन पूछे जाते हैं इससे? समुद्री जल और फिर आता है डाइल्यूट वाटर, यानी पहले सी वाटर और फिर आपका डाइल्यूट वाटर यानी आसुत जल। समुद्री जल में कितनी गति होती है भैया? तो 1531 मीटर पर सेकंड, और आसुत जल की होती है चौदह सौ अट्ठानवे मीटर प्रति सेकंड। इससे दो स्टेटमेंट आए थे साइंस में। कैसे स्टेटमेंट आया S C C G L mains में?
पूछा गया ध्वनि की चाल समुद्री जल में 1531 मीटर प्रति सेकंड होती है, एक स्टेटमेंट ये लिख दिया। दूसरा स्टेटमेंट लिख दिया, आसुत जल में जो चाल होती है वो चौदह सौ अट्ठानवे मीटर प्रति सेकंड होती है। फिर पूछ रहा है स्टेटमेंट एक सही है, स्टेटमेंट दो सही है, या दोनों सही हैं? तो आप क्या आंसर करते बच्चे? आप कहते दोनों सही हैं, ठीक है, याद रखेंगे। चलो भाई क्या बोलेंगे? गैस, गैस की बात करें, नहीं बच्चे पांच करोड़ ही होगा। गैस सबसे ज्यादा गति होती है हाइड्रोजन में, और हाइड्रोजन के बाद दूसरी गति किसमें होगी? वो हीलियम में होगी। हीलियम में, हाइड्रोजन में होती है बारह सौ चौरासी और हीलियम में होती है बच्चे नौ सौ सतासी मीटर पर सेकंड में ही है ये। क्या बोलोगे? मीटर पर सेकंड में ही है। कोई दिक्कत इस बात में? हाइड्रोजन फिर हीलियम। अच्छा मुझे बताओ ध्वनि की निर्वात में चाल कितनी होती है? ऐसे भी पूछ लेता आपको, भैया गति नहीं कर सकती तो चाल क्या हो जाएगी? शून्य हो जाएगी, शून्य। नेक्स्ट, मैलिक अम्ल में सबसे अधिक मात्रा में पाया जाता है, और ये एक ऐसा क्वेश्चन है जो इस बार हमसे एमटीएस में चूक गया। कैसे जी? ये नहीं चूका, मतलब एक अम्ल पूछ लिया जो हमने भी कभी नहीं पढ़ाया है ना, सच बात है ये, लेकिन आज कवर कर देंगे उसको, आज के बाद नहीं जाएगा कहीं। तो मैलिक अम्ल सबसे किसमें पाया जाता है आपका? मैलिक अम्ल हम कहेंगे भैया सेब में पाया जाता है, इमली में पाया जाता है टार्टरिक अम्ल। क्या मानेंगे? टार्टरिक एसिड किसमें पाया जाएगा? ये इमली में पाया जाता है, ठीक है। नींबू में क्या मिलेगा? साइट्रिक एसिड मिलेगा, सिट्रिक अम्ल, क्योंकि खट्टे में क्या मिलता है आपको? खट्टे में आपका, ठीक है, नींबू में साइट्रिक एसिड मिल जाएगा। अच्छा, घास में कौन सा एसिड मिलता है? घास में बेंजोइक, क्या बोलेंगे? घास में बेंजोइक एसिड मिलता है, घास में बेंजोइक एसिड मिलेगा। और वो क्वेश्चन पूछा गया था आपका नारियल में, एमटीएस में अभी चार दिन पहले पूछा गया, नारियल में कौन सा एसिड? तो लॉरिक एसिड। क्या बोलोगे? लॉरिक एसिड पाया जाता है। अच्छा, सिरके में बताएंगे, सिरके में कौन सा अम्ल पाया जाता है? सिरके में बच्चे C H three C double O H acetic acid पाया जाता है। क्या पाया जाता है? एसिटिक एसिड पाया जाता है जी, एसिटिक अम्ल पाया जाता है। और कोई भी डंक मारने वाली जो चीज है, मधुमक्खी हो, मधुमक्खी हो, ततैया हो, और भी बहुत सारी चीजें हो सकती है, चींटी हो, तो क्या पाया जाएगा उनमें हमेशा? क्या बोलोगे? फॉर्मिक एसिड, फॉर्मिक, और इसको ही हम बोलते हैं मैथोनोइक एसिड। क्या बोलते हैं बच्चे इसी को? मैथोनोइक एसिड इसी को हम कहते हैं, H C double O H, ठीक है। और एसिटिक एसिड क्या होता है? C H three C double O H होता है। कोई दिक्कत जी? कोई परेशानी?
बच्चे प्रॉमिस किया है, ये चीजें नेक्स्ट टाइम मुझे ना बतानी पड़े आपको, ये मैं मान के चलूँगा कि ये मैं पढ़ा चुका हूँ, ठीक है। एक लेवल से हम पढ़ते जाएँगे, पढ़ते जाएँगे, और जिस दिन मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ, सत्तर सेट के लिए बोला ना, सत्तर से ज़्यादा ही सेट होंगे। जिस दिन तुम सत्तरवें सेट पे हो, बस एक कॉन्फिडेंस से बोलना भैया सत्तर सेट याद है, और इस दुनिया में जीएस के लिए जितने बच्चे तैयारी कर रहे हैं आप किसी से भिड़ जाना, वो चाहे आज किसी भी स्थिति में हो आपके सामने, ये सत्तर सेट तैयार करना और भिड़ जाना, वो परीक्षा हॉल हो, कोई भी परीक्षा हो, कोई भी बच्चा हो, किसी से भी। रक्त के थक्का जमने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? बोलेंगे जी रक्त का थक्का कोएगुलेशन बोलते हैं, स्कंदन बोलते हैं। हाँ जी भैया जी क्या बोलेंगे? रक्त का थक्का जमने को स्कंदन बोलेंगे। देखो थ्रोम्बोसाइटोपेनिया क्या होता है? जब हमारी बॉडी में कम प्लेटलेट्स होती हैं, जैसे हम गाँव में नहीं कह देते अभी डेंगू का टाइम आएगा, प्लेट क्या बोलेंगे? प्लेटलेट्स। अभी डेंगू का टाइम आएगा तो सबके क्या बोलेंगे? प्लेट कम होगी। ऐसे बोलते हैं सब, जैसे प्लेट मतलब जो घर की खाना खाने की प्लेट है वो कम हो गई हो, तो वो प्लेट नहीं होता, क्या होता है वो? प्लेटलेट्स होता है, ठीक है। हीमोफीलिया क्या होता है? हीमोफीलिया होता है बच्चे रक्त का थक्का न बनना, यानी कि जो क्लॉटिंग है, जो ब्लड है वो बहता रहे, थक्का थक्का ना बनना। जैसे कुछ समय के बाद ब्लड बहना बंद हो जाता है, थक्का बन जाता है। और होमोफोबिया क्या होता है? जिनको रक्त से डरते हैं, रक्त से डरना, ये तो आपका क्या बोलते हैं, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन हो गया, ठीक है। क्या बोलते हैं? फियर फ्रॉम ब्लड, रक्त से डरना। ये रक्त का थक्का जमने की प्रक्रिया स्कंदन, और इसके लिए जरूरी विटामिन कौन सा होता है? जरूरी या फिर मैं कह सकता हूं सहायक विटामिन कौन सा होता है? तो इसके लिए सहायक विटामिन होता है आपका, क्या बोलेंगे? विटामिन के। क्या बोलोगे? विटामिन के। और पूछे किस धातु की मदद से जम पाता है, सहायक कौन सा मेटल होता है या क्या बोलो कोई सा तत्व होता है, तो हम कहेंगे सहायक धातु इसके लिए होती है कैल्शियम, जिसकी वजह से ये जमता है। ठीक है जी साहब, कोई दिक्कत? आगे आएँगे। एन के सिंह भारत के वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं। वित्त आयोग जो फाइनेंस कमीशन है, कौन से फाइनेंस कमीशन के अध्यक्ष हैं? तो हम कहेंगे भैया एन के सिंह बारहवें, चौदहवें या पंद्रहवें, अभी कौन सा चल रहा है? पंद्रहवा चल रहा है 2020 से 2025 के लिए। ये क्या पंद्रहवा कब से कब तक के लिए है? 2020 से 25 के लिए है। एन के सिंह है। अच्छा, चौदहवें कौन थे हमारे? चौदहवें अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर why we Reddy थे, why we Reddy थे। तेरहवें कौन थे भैया हमारे? विजय केलकर। ये आज भी पूछे जाते हैं, यूपीपीसीएस में पूछा तेरहवें, पिछले वाले में, इस वाले में नहीं, पिछले में, तेरहवें अध्यक्ष why we Reddy. बारहवें सी रंगराजन, जो रिजर्व बैंक के प्रमुख भी रहे, why we Reddy भी रहे रिजर्व बैंक के प्रमुख, तो क्या बोलोगे? सी रंगराजन। अब मैं आपसे पूछूँ कि वित्त आयोग के बारे में मुझे बताओ, ये किस आर्टिकल में आएगा, किस अनुच्छेद में बात करते हैं इसकी? तो आर्टिकल 280 एक में है बच्चे। इसमें क्या होता है वित्त आयोग में? एक अध्यक्ष होता है।
एक अध्यक्ष होता है और बच्चे साथ में चार अन्य सदस्य होते हैं। चार अन्य सदस्य होते हैं जिनमें से बच्चे दो क्या होंगे? पूर्णकालिक होंगे, मतलब फुल टाइम के लिए होंगे, और दो होते अंशकालिक, ठीक है। अच्छा, वित्त आयोग का आपसे पूछ ले कि गठन कब हुआ था वित्त आयोग का, तो हम क्या बोलेंगे? वित्त आयोग का गठन हुआ था जी 22 नवंबर, 22 नवंबर उन्नीस सौ इक्यावन को, ठीक है। गठन या घोषणा बोल सकते हैं हमको तो ज्यादा ठीक रहेगा। घोषणा कब हुई थी इसके लिए? 22 नवंबर उन्नीस सौ इक्यावन को। और इसको स्थापित कब किया गया था फिर? इसको स्थापित किया गया था बच्चे 6 अप्रैल उन्नीस सौ बावन को, उन्नीस सौ बावन को। तो भैया उन्नीस सौ इक्यावन बावन दोनों आगे हम क्या बोलेंगे? तो जब घोषणा हुई उसी को आपको मानना है 1952। क्या बोलेंगे? कब बना? तो हम हमेशा कहेंगे उन्नीस सौ इक्यावन में भैया ये बना है। हेडक्वार्टर कहाँ है वित्त आयोग का? तो हम कहेंगे नई दिल्ली में है जी। क्या बोलोगे? हेडक्वार्टर कहाँ है इसका? नई दिल्ली में है। ये हमेशा याद रख लेना है। और मैं आपसे पूछूं वित्त आयोग के पहले अध्यक्ष कौन थे? भाई ये तो पंद्रहवें हो गए, तेरहवें, बारहवें, तो पहले भी तो इंपॉर्टेंट है, पहले और दूसरे याद रख लेना। पहले अध्यक्ष कौन है? और आपसे पूछे दूसरे अध्यक्ष कौन है, तो पहले अध्यक्ष भाई साहब हम क्या कहेंगे? केसी नियोगी हैं। केसी नियोगी उन्नीस सौ इक्यावन में बने थे और पांच सालों के लिए बने जाते हैं। कितने सालों के लिए? पांच सालों के लिए। तो उन्नीस सौ बावन से सत्तावन तक कार्यकाल था इनका। दूसरे थे ए के संथानम, ए के संथानम, ठीक है, ये आपका सत्तावन से बासठ के लिए थे, सॉरी ए के संथानम। कभी कभी कोई कोई नाम गलत लिख जाता है, उसके लिए माफ करना है ना, ठीक कर सकते हैं उसको। सत्रहवां प्रवासी भारतीय सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ है? प्रवासी सम्मेलन, ठीक है, जो लोग हमारे देश में बाहर हैं उनको ये मतलब ऐसे उत्साहित करने के लिए कि देश में आए, तो कहाँ पर हुआ ये? इंदौर में हुआ है भैया। कहाँ पर हुआ है ये? इंदौर में हुआ है। अच्छा मुझे बताएंगे प्रवासी भारत दिवस किस दिन मनाया जाता है? प्रवासी भारत दिवस एनआरआई डे हम कब मनाते हैं? प्रवासी भारत दिवस बच्चे कब मनाते हैं? तो हम कहेंगे भैया गांधी जी गए थे आपका कब? अठारह सौ तिरानवे में अफ्रीका, लौटे 21 वर्षों के बाद में कब आपका? 9 जनवरी 1915 को, 9 जनवरी 1915, सॉरी कॉमा यहाँ नहीं, यहाँ आएगा, 9 जनवरी 1915 को मनाते हैं। और ये प्रवासी भारत सम्मेलन या प्रवासी भारत दिवस की हम बात करें, ये कब से मनाना शुरू किया हमने? कब से मनाना शुरू किया था हमने? क्या इसको हम 1915 से मनाते हैं? तो विकल्प में पूछा है, एसएससी सीएचएसएल पर आपका क्वेश्चन पूछा गया कि ये प्रवासी भारत दिवस कब से, तो बच्चे विकल्प में था 1915, तो 1915 नहीं लिखना है, क्या बोलेंगे? कब से शुरू किया हमने इसको? 2003 से। 2003 से कौन थे? अटल बिहारी वाजपेयी जी प्रधानमंत्री थे देश के, 1999 से 2004 तक रहे ना। अटल बिहारी वाजपेयी कौन थे? तब देश के पीएम थे।
अटल बिहारी वाजपेयी देश के पीएम थे और इसकी जो संकल्पना दी है मतलब किसने कहा कि ये बनना चाहिए तो ये थे लक्ष्मी मल सिंघवी। लक्ष्मी मल सिंघवी ने क्या इसके लिए प्रपोजल दिया था? लक्ष्मी मल सिंघवी ने इसके लिए प्रपोजल दिया, ठीक है? और इंपॉर्टेंट बात है, अब का क्वेश्चन सुनो एसएससी सीजीएल प्रीलिम्स का क्वेश्चन क्या 2022 दिसंबर का, कि 2003 से 2003 से 2015 तक ये मनता था हर साल। क्या मनता था? हर साल मनता था। क्वेश्चन पूछा गया है कि कब से प्रवासी भारतीय दिवस को दो वर्ष में मनाया जाने लगा? तो कब से मनाया जाने लगा? तो क्या बोलेंगे? 2015 से हर दो साल में इसको मनाते हैं, हर दो वर्ष में इसको मनाते हैं। और इस बार कहाँ मनाया गया? प्रवासी, वो तो दिवस की बात कर रहे हैं। ऐसे ही प्रवासी भारतीय सम्मेलन कहाँ मनाया गया? ये बच्चे इंदौर में मनाया गया। और पहली बार कब मनाया गया था? पहली बार 2003 में, पहली बार 2003 में कब? नई दिल्ली में। कहाँ पर? नई दिल्ली में इसको मनाया गया था। न्यू दिल्ली में इसको मनाया गया था। और जब 2023 में इसको मनाया गया तो 2023 में गेस्ट याद रख लेना कौन-कौन आए हैं। एक तो गेस्ट है मोहम्मद इरफान अली। जानते हैं कहाँ के मोहम्मद इरफान अली? गेस्ट 2023 में, इस बार 2023 की मैं लिख के देता हूँ, हर परीक्षा में शायद पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। मोहम्मद इरफान अली और चंद्रिका प्रसाद संतोखी, चंद्रिका प्रसाद संतोखी, संतोखी ये कहाँ के हैं ये भी बताएँगे। तो बच्चे जो मोहम्मद इरफान अली हैं ये गुयाना के प्रेसिडेंट हैं। ये कौन है? ये गुयाना के राष्ट्रपति हैं। और चंडिका प्रसाद संतोखी कहाँ के हैं? ये सूरीनाम के, सूरीनाम देश के कौन है? राष्ट्रपति हैं, या हम बोले सूरीनाम के प्रमुख है। ठीक है, क्या बोलोगे? मोहम्मद इरफान अली। और ये कहाँ के हैं? कोई दिक्कत? आगे आएँगे। नेक्स्ट है, अंतिम प्रश्न की तरफ हम जाने वाले हैं, तीस क्वेश्चन है, ठीक है, आगे आएँगे। भारत के किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में लिथियम के भंडार मिले हैं वो बताएँगे। कहां पर मिले लिथियम के भंडार? लद्दाख में मिले हैं, हिमाचल प्रदेश में, जम्मू कश्मीर में। तो क्या बोलोगे? जम्मू कश्मीर। बहुत चर्चित इस बार रहा है। और याद रख लेना इसकी सूचना किसने दी थी? तो सूचना दी है इसकी जूलॉजिकल, क्या बोलोगे? जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने। Zoological survey of India, survey of India ने इसकी सूचना बच्चे दी है। और जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ये कहाँ पर 1916 में बना था और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का? इसका हेडक्वार्टर है दोस्त कोलकाता में। क्या बोलोगे? कोलकाता में इसका हेडक्वार्टर है, ठीक है, ये याद रखेंगे। और जम्मू कश्मीर के बारे में और कुछ बातें हैं। जम्मू कश्मीर में क्या क्या बना? एक तो किसान संपर्क अभियान, ये करंट अफेयर्स है आपका 2023 का।
किसान संपर्क अभियान कहाँ पर चला? किसान संपर्क अभियान, किसान संपर्क अभियान ये बच्चे अप्रैल 2023 में आपकी परीक्षा के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और याद रख लेना, पहली स्नो यानी बर्फ पर मैराथन हुई, पहली स्नो मैराथन कहाँ पर हुई? पहली बर्फ मैराथन कहाँ पर हुई? तो ये फरवरी 2023 में, फरवरी 2023 में ये भी जम्मू कश्मीर में हुई, जम्मू कश्मीर में हुई। कहाँ पर हुई है? जम्मू एंड कश्मीर में हुई है। और एक सिंथन, सिंथन स्नो फेस्टिवल कहाँ पर, मोस्ट इंपोर्टेंट लिखना, सिंथन स्नो फेस्टिवल दोस्त कहाँ पर मनाया गया? ये भी भैया जी जम्मू एंड कश्मीर में ही मनाया गया। कब मनाया गया था? अप्रैल 2023 में ही मनाया गया, अप्रैल 2023 में ही। और बच्चे जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया से एक बात और याद रख लेना, इसकी पहली महिला निदेशक बनी है कौन? जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की पहली महिला निदेशक धृति बनर्जी, पहली महिला डायरेक्टर इसकी बनी, पहली महिला निदेशक कौन बनी है? क्या बोलेंगे जी भाई साहब? धृति बनर्जी बनी है। कौन बनी है? धृति बनर्जी बनी है। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये सारे क्वेश्चन आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए जो भी आएँगे। अंतिम प्रश्न है, लवलीना बोरगोहेन ने आईबीए महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप, क्या बोलेंगे, 2023 में जो नई दिल्ली में ही आयोजित हुई थी, ये भी याद रख लेना। ये मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2023 कहां पर हुई? ये बच्चे नई दिल्ली में ही आयोजित हुई। में कितने किलोग्राम भार वर्ग में स्वर्ण पदक अपने नाम किया है लवलीना बोरगोहेन ने? तो क्या बोलेंगे, 60 से पैंसठ में, 70 से 75 या 70 से 80 या 75 से 80? तो हमारा आंसर होगा 70 से 75 में। ठीक है, ये याद रख लेना। और इसमें तीन और मेडल मिले थे हमको इनके अलावा, मतलब चार पदक है इंडिया के, चार गोल्ड है, चार गोल्ड इसमें भारत के रहे। चार गोल्ड जीतने वाली कौन कौन है? पहली एक तो नीतू घंघास। ऐसे क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं बच्चे, पूछ लेगा नीतू घंघास का संबंध किससे है, तो ये बॉक्सिंग से है, क्योंकि बॉक्सिंग की मुक्केबाजी में नीतू घंघास कौन सा, ये 48 केजी में खेलती हैं आपका। एक बच्चे निकहत जरीन है, भारत की उभरती मुक्केबाज हैं और इस बार अगले ओलंपिक में आपका इनसे बहुत उम्मीद है। निकहत जरीन 51 केजी, उम्मीद तो सारे खिलाड़ियों से है निकहत जरीन। और एक है स्वीटी बूरा, ठीक है, स्वीटी बूरा और लवलीना बोरगोहेन है ही, ये 75 केजी में है स्वीटी बूरा, ठीक है। लवलीना बोरगोहेन आप सब जानते ही हैं, अभी टोक्यो ओलंपिक में कितनी प्रसिद्ध रही थी, तो ये कौन है? लवलीना। मुझे बोलो टोक्यो ओलंपिक में इनका कौन सा मेडल था? लवलीना बोरगोहेन का। टोक्यो जो ओलंपिक था बच्चे, टोक्यो ओलंपिक में इनका मेडल कौन सा था? तो टोक्यो ओलंपिक में इन्होंने जीता था कांस्य पदक। तो क्या बोलते हैं इनको? ये थी दूसरी, ऐसे बोलना, दूसरी महिला मुक्केबाज हैं, दूसरी महिला मुक्केबाज बनी दूसरी महिला मुक्केबाज बनी, मुक्केबाज ओलंपिक में मेडल जीतने वाली, ओलंपिक में मेडल। अच्छा फिर पहली कौन है? पहली महिला कौन है भैया जिनको ओलंपिक में मेडल मिला? ये बड़ी बात है। तो आप क्या बोलेंगे? पहली महिला पहली महिला भैया जी कौन है? आपका आंसर आना चाहिए भी एक एक बच्चे का। बॉक्सर कौन है? आंसर आना चाहिए हटा। मैरी कॉम, बहुत गजब। पहली महिला बनी मैरी कॉम। क्या बोलोगे? मैरी कॉम। इन्होंने भी ब्रॉन्ज मेडल जीता था आपका 2012 लंदन ओलंपिक में। होमवर्क का क्वेश्चन है आप लोगों के लिए, हर एक बच्चे से आंसर चाहूँगा होमवर्क का। मैरी कॉम की, मैरी कॉम की पुस्तक, और ये दिल्ली पुलिस 2020 में दोनों ही क्वेश्चन पूछे गए थे। मैरी कॉम से भी, मैरी कॉम की कैटेगरी से 51 केजी से भी क्वेश्चन पूछा था दिल्ली पुलिस 2020 ने। और उसके बाद मैं तुमसे कहूँ एसएससी के नए फॉर्मेट की शुरुआत दिल्ली पुलिस 2020 से हुई थी, विशेष सबसे। तो इनकी बुक का नाम है, अभी नहीं बताना है, क्लास के बाद में बताना है। क्लास आपको कैसी लगी, और शायद आज पता नहीं कैसी लगी हो क्योंकि बहुत सारा टाइम आज हो गया, फिर भी ये सारा टाइम आप लोगों के लिए, क्योंकि शुरुआत में बच्चे कुछ टाइम गया आप लोगों को गाइड करने के लिए, और वो गाइडेंस आप लोगों को ध्यान में रख के चलना है, ठीक है। मैं आप लोगों से हमेशा क्लास में कहता हूँ कि ना तो कभी मेरी क्लास को लाइक या शेयर करने की आपको आवश्यकता है, कोई ज़रूरत नहीं है। आपको यहाँ के सिर्फ पढ़ना है, और वो बच्चा आए यहाँ जो वर्दी मैं खुद को देखना चाहता है और उसको वर्दी में पहुँचा के रहेगी आर डब्ल्यू ए टीम। ये तुमसे प्रॉमिस है, हमेशा था और हमेशा रहेगा, ठीक है। बस आपके बच्चे मेहनत करने की ज़रूरत है। तो वो दो शब्द आप लोगों के लिए सिर्फ आज लिखने हैं, इसके बाद मत लिखना कभी कि क्लास आपको कैसी लगी, क्योंकि आपके जो पॉजिटिव वर्ड्स हैं ना, शायद प्यारे बच्चे हम आप लोग हमें देख पाते हैं, हम लोग आपको नहीं देख पाते हैं, तो आपके शब्द ही हम लोगों तक पहुंच पाते हैं और वही हमको शक्ति देते हैं। तो ख्याल रखिए, बस एक प्रॉमिस, कल जब क्लास में आए तो ये रिवाइज करके आए, और बच्चे मतलब तख्ता पलट देंगे जीएस का। बस तुम रोज तैयारी करते रहना, बस तुम खुद को मजबूत और खुद के ऊपर भरोसा करते हुए। मैं कहता हूँ ना, अनुपम खेर जी ने एक किताब लिखी कि the best thing about you is you, तुम्हारे बारे में सबसे बेहतरीन बात तुम खुद हो। तुमको कभी किसी को नहीं देखना कौन कितना अच्छा पढ़ाई में, तुमको खुद के ऊपर सिर्फ एक विश्वास करना है, और इस विश्वास से बच्चे और मेहनत से ही जंग जीती जाती है। और ये पढ़ाई आप आराम से कर सकते हैं, एक आत्मविश्वास के साथ में आराम से कर सकते हैं और उस पढ़ाई को सिलेक्शन तक ले जा सकते हैं। तो ख्याल रखिए बहुत सारा, कल से बच्चे फिक्स तीन बजे से साढ़े चार बजे तक आपकी क्लास रहेगी, ठीक है। तो रोज़ डेढ़ घंटे आना ना भूलें, ख्याल रखें। बाय बाय, जय हिंद, जय भारत, जय माँ सरस्वती, थैंक यू.